जय श्री Krishna दोस्तों, Krishna is happiness, Krishna ही खुशी हैं, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ। दोस्तों आज एक और इम्पॉर्टेंट वीडियो पे बात करेंगे। जब 12th House का लॉर्ड सारे घरों में बैठा होता है तो किस प्रकार का फल प्रदान करता है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, सपोर्ट करते रहिए जैसे आप लोग कर रहे हैं, उसका अति आभार है। नोटिफिकेशन बेल अवश्य पुश कर दीजिए करिए ताकि आपको मेरे द्वारा पोस्ट किए गए वीडियोस टाइम टू टाइम मिलते रहें। जिनको अपने जीवन में पर्सनल कंसल्टेशन लेनी है, ग्रह कहाँ बैठे हैं, क्या कर रहे हैं, आगे आने वाला भविष्य कैसा हो सकता है, अवश्य मुझसे संपर्क कर सकते हैं इन सब बातों के लिए। मेरे नंबर्स वीडियो में फ्लैश होते रहते हैं, वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिए रहते हैं, आप मुझे ईमेल के थ्रू संपर्क कर सकते हैं। इतना ध्यान रखिएगा बंधुओं कि पर्सनल कंसल्टेशन पेड होती हैं। तो दोस्तों जो ये 12th House है ये बहुत इम्पॉर्टेंट हाउस माना जाता है। वैसे तो ज्योतिष शास्त्र में इसको व्यय का भाव कहा जाता है, एक्सपेंडिचर का भाव कहा जाता है, लॉसेस का भाव कहा जाता है, लेकिन अगर इसका गूढ़ अर्थ निकालेंगे तो यहाँ पे एक्सपेंडिचर, व्यय, लॉस, ये सारा उन चीज़ों का है जो हमारे अंदर जितनी भी गलत चीज़ें हैं उन चीज़ों का ये लॉस बताता है। उन चीज़ों के लिए ये एक्सपेंडिचर बताता है कि भाई वो सारी चीज़ें जब हमारे जीवन से जाएंगी, चाहे वो क्रोध हो, लोभ हो, मोह हो, ईर्ष्या हो, उन सब चीज़ों का आप जब व्यय कर देंगे, खर्चा कर देंगे, तो आपको प्योरिटी मिलेगी, सत्यता मिलेगी। क्योंकि यही बारहवां भाव जो है वो प्रभु से मिलन का भी है, स्वच्छंद हो के अपने रमण करने का भी है, आत्मरमण करने का, प्रभु से साक्षात करने का भी भाव है, स्पिरिचुअलिटी का भी भाव है, पीस का भी भाव है जिसको कहा जाए, क्योंकि बारहवां स्थान जो है हम लोग देखते हैं निद्रा के लिए। अब जब निद्रा की बात आती है, जब आदमी के मन में संतोष होता है, जब आदमी के मन में किसी प्रकार की कोई चिंता नहीं होती है, तो उसको ये मजे आराम से निद्रा देखिए आती है, अदरवाइज उसमें परेशानी आती है। ये बारहवां स्थान इस प्रकार के सोचने का है जिसको यूं कहा जाए कि बिल्कुल अलग तरीके का सोच जिसको कहते हैं, इतना क्रिएटिव आइडिया, इतना क्रिएटिव दिमाग ये 12th House जो है वो शो करता है, एक आइसोलेशन शो करता है, एक अकेलापन शो करता है। लेकिन ये आइसोलेशन, ये अकेलापन कई बार हम स्वयं से अपने लिए मांगते हैं कि भाई आनंद से कहीं अकेले जाके बैठे हों, कोई तंग ना करे, कोई परेशान ना करे, ये वो वाला आइसोलेशन को दिखाता है। और वो वाले आइसोलेशन को भी दिखाता है जो आदमी अपने जीवन में अनुभव करता है कि जी मैं अकेला रह गया, जी मेरा पैसा लॉस हो गया, मेरा पैसा खर्चा हो गया। तो लॉसेस भी इस प्रकार के दिखा सकता है। आपका आपका सुख शांति भी यहाँ से देखिए भंग हो सकती है और जितने भी हम सोचना है हमारा, वो सोचना शुभता के लिए, शुद्धता के लिए भी हो सकता है और साथ में सारी गलत चीज़ों के लिए भी सोचना हो सकता है, क्योंकि बारहवां स्थान एक ऐसा हिडन हाउस है, छुपा हुआ हाउस है, जिससे कि हम बड़ा अच्छा सोच सकते हैं, जो कि हमको अपने जीवन में मुक्ति की तरफ, आनंद की तरफ ले जाए और वही हमको बंधनों में डाल दे, वही हमको अस्पतालों में डाल दे, वही हमको प्रिजन में, जेल में डाल दे किसी प्रकार का। और यहाँ पे जेल का मतलब ये नहीं है सदैव के हाँ हम जाके सलाखों के पीछे भाई हो जाएंगे, हमको बंदी बन जाएंगे। हम किसी भी चीज़ के बंदी बन सकते हैं ना भाई, किसी अटैचमेंट के बंदी बन गए, हम किसी आदत के बंदी बन गए, तो हम वहाँ पे जाके कैद हो गए अपने जीवन में। तो मुक्ति की ओर भी दिखाता है, स्वतंत्रता की ओर भी दिखाता है। अच्छा, ये दिखाता है हमारे ऋणों को भी कि भाई हमारे पास्ट में कोई ऋण है, हमारे पास्ट में कोई जो कार्य हमने अपने जीवन में किए हैं उस पास्ट लाइफ से, उसके ऋणों को भी दिखाता है। इसीलिए ये बारहवें स्थान का लॉर्ड जहां पे भी जाके बैठता है, हमको उस घर से रिलेटेड ऋण जो हैं अवश्य देने पड़ते हैं। उस घर से रिलेटेड बारहवां स्थान का लॉर्ड जहां पे भी जाके बैठेगा, हम देखेंगे उस घर से रिलेटेड हमारा कनेक्शन भी कुछ अंदरूनी निकल के आता है। वहां पे हम या तो बहुत ही ज़्यादा कनेक्टेड होंगे, इंट्यूटिव होंगे उस घर से जहां पे वो होगा, एक नेचुरल एफिनिटी शो करता है। और उसी घर से रिलेटेड हमको कई प्रकार की परेशानियां भी होंगी, कई प्रकार के कष्ट भी उठाने पड़ेंगे। तो ये बारहवां स्थान जो है प्रभु से मिलने का साधन है, रास्ता है। इस, इस बात को याद रखिएगा। Twelfth House का लॉर्ड जब First House में बैठता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन है। जब First House में Twelfth House का लॉर्ड बैठता है तो प्रभु से मिलन का जो रास्ता है वो स्वयं से होके गुजरता है। हमारे इंडिविजुअलिटी में कई प्रकार के जीवन में बदलाव करने पड़ते हैं, हमारे स्वयं में कई प्रकार के चेंज करने पड़ते हैं। अच्छा, बारहवें स्थान का लॉर्ड जब First House में बैठता है तो हमारे स्वयं के कई प्रकार के ऋणों को भी शो करता है। अब अगर ये सही तरीके से यहाँ पे नहीं बैठा होता है, मान लीजिए 12th House का लॉर्ड फर्स्ट में बैठा है, इसमें सेपरेटिव पावर भी होती है, चीज़ों को पृथक कर देता है, अलग कर देता है। बारहवें स्थान का लॉर्ड जहाँ पे भी जाके बैठता है, First House में जाके बैठता है, तो पहले तो वो ये बताता है कि अपने जीवन में किसी भी प्रकार की जो बुरी आदतें हैं उनसे आप पृथक हो जाइए। वो इस चीज़ की ओर इशारा करता है। प्रभु की तरफ जाने का, प्रभु को ढूंढने का, मोक्ष पाने का, स्वतंत्र होने का रास्ता आप ही के थ्रू जाता है। वो कैसे जाता है? अपने आप को समझने से, अपने आप को जानने से, किसी प्रकार का बेकार का कोई अटैचमेंट में ना पड़ने से, किसी भी प्रकार का कोई ऐसी आदतें जिनके पीछे हम पड़े हुए हैं और जो हमारा रास्ता रोक रही हैं स्वतंत्रता की तरफ जाने से, जो हमारा रास्ता रोक रही हैं हमको इवॉल्व होने में, आगे बढ़ने में, मुक्त होने में, एक स्वच्छंद रूप से सोचने में। क्योंकि 12th House का लॉर्ड जब फर्स्ट में जाके बैठता है तो ऐसे व्यक्ति के पास ग्रेट आइडियाज होते हैं, ग्रेट थॉट प्रोसेस होते हैं, बहुत क्रिएटिव होता है, धर्म, स्पिरिचुअलिटी, इन सब चीज़ों के भी बहुत ज़्यादा निकट होता है। ये उसकी गुड क्वालिटीज़ हैं जिनको वो यूज़ कर सकता है जीवन में। क्या काम नहीं करना चाहिए जिससे कि हम अपना नुकसान कर लेंगे। 12th House का लॉर्ड जब फर्स्ट में बैठा होता है, उसकी इंट्यूटिव पावर अपने लिए बड़ी अच्छी होती है कि भाई मैं ये काम करूंगा, मैं वो काम करूंगा तो ये गलत हो जाएगा, ये सही हो जाएगा, या स्वयं को लेके आकलन उसका बहुत सही होता है। स्वयं के द्वारा जितनी भी ईगो है, किसी भी प्रकार का कोई भी दंभ है, क्रोध है, ईर्ष्या है, मद है, लोभ है, किसी भी प्रकार का स्वयं को लेके जितनी भी ये ऐसी चीज़ें हैं जो रोकती हैं हमारे पथ को, जो हमको स्वतंत्रता की तरफ ले जाए, उन सारी चीज़ों से आपको छुटकारा पाना होता है। सबको प्रेम देना, एक जिसको कहते हैं ना यूनिवर्सल लव, एक सबको सबके साथ अटैच होके भी रहना। आपका क्या काम है? 12th House का लॉर्ड फर्स्ट में बैठा है, सारा संसार आपका है और संसार से आप पृथक हैं। संसार आप में आ तो गया लेकिन आप संसार से बिल्कुल अलग हैं। ये नहीं है कि अब उससे जुड़ गए सारी चीज़ों से। ये वाली एक फीलिंग रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। धर्म, ज्ञान, मोक्ष, स्पिरिचुअलिटी, हायर कॉन्शियसनेस, किसी भी प्रकार की कोई क्रिएटिवनेस, वो आपके अंदर अवश्य होगी। आप अवश्य जानेंगे कि बारहवें स्थान की जितनी भी चीज़ें होती हैं, चाहे वो हीलिंग हो, ट्रैवलिंग हो, फॉरेन हो, लॉ से रिलेटेड बात हो, कोई क्रिएटिविटी हो आपके अंदर, कोई इंट्यूटिवनेस हो, वो आपके अंदर शुरुआत से होती है। आपको स्वयं लगता है कि आप किसी चीज से गहरे से शुरुआत से जुड़े हुए हैं। ये एक Twelfth House का लॉर्ड मैंने आपको बताया ना, ये हमारे पास्ट लाइफ से भी रिलेटेड है। तो ये जहां पे भी जाके बैठेगा उस घर से रिलेटेड आपको सदैव इंट्यूशंस होंगे, स्वयं को लेके होंगे कि भाई पहले मैं ये था, पहले मैं ये करता था, या मेरे अंदर ये आदत कहाँ से आई, मेरे अंदर वो आदत कहाँ से आई, इस चीज़ के बारे में आपको पता होगा। तो जब भी ये First House में बैठता है तो it is all about the individuality. आप, आपके लिए 12th House का लॉर्ड जब फर्स्ट में बैठता है तो व्यक्ति कई बार अपने आप को अकेला पाता है, आइसोलेटेड पाता है, या तो उसको ये चीज़ें अखरेंगी कि भाई मैं अकेला क्यों हूँ, आइसोलेटेड क्यों हूँ, सबसे अलग क्यों हो गया, अलग थलग मुझे जीवन बिताना पड़ रहा है, या स्वयं से वो इस चीज़ को चुनेगा, स्वयं से वो इस जाएगा कि भाई हाँ, किसी भी प्रकार का अकेलापन हो, किसी भी प्रकार का लाइफ में जो है पृथक होके हमको जीवन से रहना पड़े, वो उसमें आनंदित होगा। यहाँ पे बैठा हुआ 12th House का लॉर्ड First House में कई प्रकार की बुरी आदतें व्यक्ति को प्रदान कर सकता है, जहाँ पे उसका माइंड काम ना करे, जिसको कहते हैं ना स्थिति के लॉस्ट वाली एक स्थिति है, कहाँ जाएं, क्या करें, क्या ना करें, ये वाली स्थिति भी उत्पन्न कर सकता है। ये तभी होगा जब 12th House का लॉर्ड फर्स्ट में बैठा है, लगन का लॉर्ड हमारा खराब बैठा हुआ है, First House में और कोई मेलेफिक प्लैनेट साथ में बैठे हैं, अब 12th House का लॉर्ड वहां पे मिलके उसने बवंडर मचाना यहाँ पे शुरू कर दिया। अब आपका पूरे का पूरा दिमाग, सिस्टम, विवेक, बुद्धि, ज्ञान सब उसने हर लिया। अब कई प्रकार के आपके मन में शंकाओं को जन्म दे दिया, कई प्रकार के आपके मन में आलस को जन्म दे दिया, कई प्रकार के आपके जन्म में खर्चों को जन्म दे दिया, इल हेल्थ को जन्म दे दिया। क्यों? क्योंकि 12th House का लॉर्ड अगर फर्स्ट में बैठेगा चाइल्डहुड प्रॉब्लम्स दे सकता है, आपको हेल्थ के इश्यूज दे सकता है, कई ऐसे काम आपको कर सकता है जहां पे आप स्वयं बंदी बन जाएं किसी चीज़ों के, चाहे वो इंटॉक्सिकेशंस हो, चाहे वो आपका सही में जेल यात्रा आपको करनी पड़े अपने कर्मों के द्वारा, जो खराब कर्म होते हैं उसके द्वारा, या व्यक्ति इतना ज़्यादा अटैच्ड हो अपने जीवन में किसी से भी, क्योंकि First House में बैठा है तो स्वयं आप पिक्चर में आ जाएंगे ना कि आप किसी भी चीज़ से इतने ज़्यादा अटैच्ड हैं कि आप उसी में बंध के रह गए, तो आप अपने आप को मुक्त नहीं कर पाते हैं, चाहे वो किसी प्रकार की गलत आदतें हों, गलत चीज़ें हों या गलत सोच हो जिसको कहा जाए, उसी में हम बंद के रह गए। हाँ, हम अगर ये काम कर लेंगे तो ऐसा हो जाएगा, और वो सोच गलत है और हम उसके तहत चलते रहे, उसी को हमने सत्य मान लिया, तो पता चला हम अपने आप को सदैव एक ट्रांस में ही रखेंगे, एक ड्रीमी स्टेट में ही रखेंगे। अच्छा, बारहवां स्थान बड़ा क्रिएटिव है, ये ऐसी चीज़ें सोच सकता है जो ब्रह्मांड के परे हैं, संसार के परे हैं, तो ये हमको एक इवॉल्व करने में मदद करता है, ये हमको प्रभु से मिलाने के लिए मदद करता है, ये हमको स्पिरिचुअलिटी, ज्ञान, इंट्यूशन, मोक्ष से रिलेटेड है। जब ये First House में आके बैठेगा तो इतनी ताकत इसके अंदर होती है। और दूसरी ही तरफ कई प्रकार के ऐसी सोच से भी रिलेटेड है जो छुपे हुए गलत कार्यों की ओर हमको ले जाती है, या हमारे मन में किसी भी प्रकार का पास्ट लाइफ से रिलेटेड कोई टैलेंट होता है वो ले आता है। आदमी का स्वयं का एक इंडिविजुअलिटी होती है ना, उसको फ्रीडम लवर होता है, इंडिपेंडेंट होता है। अब 12th House का लॉर्ड फर्स्ट में बैठा है, अब व्यक्ति नहीं जानेगा कि क्यों ऐसा हो रहा है, लेकिन उसको लगेगा कि नहीं, मैं, मुझे स्वतंत्रता के रूप से काम करना पसंद है, मैं किसी के अंडर काम नहीं कर सकता हूं, लेकिन पता नहीं ऐसा मेरे अंदर ये चीज़ क्यों आई। क्यों? क्योंकि 12th House का लॉर्ड अपने साथ कई प्रकार की यादें समेटे हुए ला रहा है। तो आपके First House में बैठा हुआ है तो आप सोचेंगे कि मैं बिल्कुल मुक्त होके काम करूं, स्वतंत्र होके काम करूं, एक क्रिएटिविटी, कोई राइटर है, कोई पेंटर है, किसी प्रकार का उसके अंदर हीलिंग की उसके अंदर शक्ति है, तो वो, वो उनके अंदर नेचुरल आ रही है। ऐसा व्यक्ति 12th House का लॉर्ड जब फर्स्ट में बैठा है तो वो बड़ा अच्छा संतोषी जीवन जी सकता है, वो अच्छा उसको नींद आएगी, सुख की नींद जिसको कहा जाता है ना, उसको ज़्यादा चिंता नहीं होगी। और दूसरी तरफ ही उसके जीवन में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, कई प्रकार के लॉसेज वो स्वयं कर सकता है, कई प्रकार के खर्चे वो स्वयं कर सकता है, जेल, किसी भी प्रकार के हॉस्पिटल्स, उससे उनका नाता हो सकता है, डिसीज़ की प्रॉब्लम है, दुख है, परेशानी है, कष्ट है, ये सारी चीज़ों को कर सकता है। एब्सेंट माइंडेड, लॉस्ट रह रहे हैं, पता नहीं कहाँ जाना है, क्या करना है, क्या उनका मार्ग है, क्या उनकी यात्रा है। क्योंकि 12th House के लॉर्ड में देखिए कई प्रकार के बंधन है, कई प्रकार के अवगुण हैं, कई प्रकार के वो आपको परेशानी दे सकता है। वो इसलिए दे सकता है क्योंकि उनसे निपटने के बाद ही आप मुक्ति की तरफ जा सकते हैं। कई प्रकार के अटैचमेंट के बाद ही जब वो टूटते हैं, बिखरते हैं, तभी आप आगे बढ़ सकते हैं। 12th House का लॉर्ड, मैं ये कहता हूं सदैव ये वो रीजन है कि जो हमको आगे के पथ की ओर लेके जाता है जीवन में। तो 12th House का लॉर्ड First House में बैठेगा तो कई बार हमको जीवन की कड़वी सच्चाइयां बताएगा। हम किसी के साथ लगाव करते थे, प्रेम करते थे, हम किसी में मरे चले जा रहे थे और बाद में मालूम पड़ा वो सब कुछ सही नहीं था, हमने अपना जीवन उस चीज़ के लिए वेस्ट कर दिया, उसी से अटैच रहे। बाद में हमको मालूम पड़ा जी हमारे जीवन का तो डायरेक्शन, रास्ता बिल्कुल ही अलग था। तो वो हमको फिर उन सारे दुखों को दे के, परेशानियों को स्वयं को दे के, तब हमको सही मार्ग पे, सही रास्ते पे लेके जाता है। वो धर्म का मार्ग है, ज्ञान का मार्ग है। तब आदमी बिल्कुल लिबरेट हो जाता है, तब आदमी बिल्कुल इवॉल्व हो जाता है, तब वो कुछ नया करना चाहता है, क्रिएटिव करना चाहता है, कुछ ऐसा करना चाहता है जिसमें संसार को वो जाने, वो घूमना चाहता है, वो ट्रैवलर है, वो पूरे यूनिवर्सल, मतलब आप यूं कह सकते हैं पूरे यूनिवर्स का उसका मित्र है, जो मैंने आपको पहले कहा था, पूरा ब्रह्मांड उसके अंदर है और वो सबके साथ मिला हुआ है, वो सबको जानता है, लेकिन अब वो पृथक है, अब वो अपने आप को जान गया है कि वो यहाँ क्यों आया है। हम अपने अंदर की जितनी भी फॉल्स ईगो है, इंडिविजुअलिटी है, अटैचमेंट्स है, स्वयं से लेके भी अटैचमेंट हो सकता है ना यहाँ पे कि हाँ हम अपनी बातें सोच रहे हैं, अपने चीज़ों को सोच रहे हैं अपने लाइफ में, और वो गलत चीज़ों के, हमारा ये काम हो जाए, हमारा वो काम हो जाए, हम ये कर लें, हम अपने चेहरे को ऐसा बना लें, हम अपने ये, वो इस चीज़ की तरफ जाने लगता है, गलत चीज़ें, क्योंकि 12th House का लॉर्ड अपने तरफ लॉसेस संभाले हुए हैं, कई प्रकार के ऐसे भूत और जिन्न उसके अंदर रहते हैं जो First House में बैठेंगे तो हमको गलत रास्तों में ले जाएंगे, हमको दुख, दर्द, तकलीफ, परेशानी, हॉस्पिटल्स, इन सारे का मुख दिखा सकते हैं, और यही हमको परेशानी देके, कष्ट देके, या कई बार स्वयं से आदमी संत होता है, विवेकवान होता है, ज्ञानवान होता है, जीवन में उसको पता होता है कहाँ गलती नहीं करनी, कहाँ लॉस नहीं करने, किन रास्तों में नहीं जाना है। वो एक टीचर है, एक गाइड है, एक, एक ज़िंदगी को क्रिएट करना जानता है। बारहवां स्थान ऐसे हिडन टैलेंट्स का है, ऐसे क्रिएटिविटी का है, ऐसे आइडियाज़ का है, ऐसे व्यूज़ का है। जब वो First House में आके बैठते हैं तो जीवन में आदमी बहुत बड़े बदलाव कर सकता है अपने अंदर, संसार के अंदर, सारी चीज़। और 12th House का लॉर्ड फर्स्ट में बैठा है तो आदमी बिल्कुल मूर्ख और बुद्धू भी यहाँ पे बन सकता है। क्या करें, कहाँ जाएं, लॉस्ट हैं, डायरेक्शनलेस हैं, सौ तरीके के ज्ञान उसको आते हैं। भाई बारहवां स्थान जो है आकाश तत्व को भी रिप्रेजेंट करता है, तो आदमी बड़ा स्वच्छंद हो के पूरी दुनिया में जैसे विचर रहा है, घूम रहा है, उसको कई प्रकार की नॉलेज है, यूज़ करने में कुछ नहीं हो रही किसी भी प्रकार का। पूछिए तो आप कहाँ पहुँचे, कहीं नहीं पहुँचे जी, क्योंकि वह कर दिया ना अपने आप का, लॉस कर दिया अपने आप का, ये अपने आप को ही जीवन में सेट नहीं कर पाए। तो ये मटीरियल, एक तरीके से देखा जाए मटीरियल हार हो गई जीवन में कि आदमी अपने आप को सेट ही नहीं कर पाया, वो उलझ के ही रह गया। ज्ञान हजारों है, सब कुछ है, क्रिएटिविटी भी है, सब चीज़ें हैं, लेकिन उसको यूज ही नहीं कर पाया। अच्छा, फिर जब 12th House का लॉर्ड फर्स्ट में बैठा होता है तो कई बार आदमी अपने आप को एक्सप्रेस ही नहीं कर पाता है, जीवन में कुछ इस प्रकार का अपना स्टैंड ही नहीं ले पाता है कि लोग उसको रिकग्नाइज करें, लोग उसको पहचानें। स्वयं अपने आप को कई प्रकार के अंधेरों में ओढ़ लेता है, घर में छुप के बैठ जाएगा, कोई काम नहीं करना, कहीं कुछ जाना नहीं अपने जीवन में, क्योंकि जीवन में उसको पता नहीं चलता ना कि वो कहाँ जाए। फिर वो लॉस्ट वाली स्टेट हो जाती है, वो ड्रीम वाली स्टेट हो जाती है। कई बार अपने आप को ये समझने लग जाते हैं कि भाई जिस प्रकार के हम हैं उस प्रकार की दुनिया नहीं है, छोड़ो, बेकार है वहाँ पे किसी भी प्रकार का फिट होना, तो वो वहाँ से बचते हुए फिर नजर आते हैं। लेकिन ये रॉन्ग चीज़ों में है, असली चीज़ों में है कि भाई अपने आप को पहचानो, जितनी भी गलत चीज़ें हैं उनको त्यागो, छोड़ो, उन चीज़ों से मुक्ति पाओ, कहीं अटैच मत हो। प्रभु के साथ एक स्पिरिचुअलिटी, एक कनेक्शन, एक हीलर, एक गुरु, एक आ, किसी प्रकार का कोई फॉरेन कनेक्शन हो आपके जीवन में, क्योंकि 12th House उस चीज़ों से रिलेटेड है, वो उन सारी चीज़ों से रिलेटेड है जो आदमी को मुक्त करती हैं, जो आदमी को जीवन में इंट्यूटिव बनाती हैं, एक क्रिएटिविटी देती हैं उसके अंदर, वो किसी भी चीज़ से रिलेटेड हो, तो अपने आप को उन चीज़ों से पहचानो और उन रास्तों पे आगे बढ़ो। ये वो चीज़ को शो करता है। स्वयं ही आप अपनी मुक्ति के लिए मार्ग प्रशस्त कर सकते हैं। यहाँ पे कई बार अपने बहन भाइयों से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है। जब 12th House का लॉर्ड फर्स्ट में बैठा होता है, घर, परिवार, प्रॉपर्टी, माताजी से संबंधित कभी कोई प्रॉब्लम होती है या उनको अपने जीवन में देखिए प्रॉब्लम हो सकती है। हमको हमारी एजुकेशन, हमको हमारा ज्ञान, हमको हमारा मंत्र, पूजा पाठ यहाँ पे साथ देगा। जब 12th House का लॉर्ड फर्स्ट में बैठा होता है, इस बात को अवश्य याद रखिएगा। अगर Fifth House का लॉर्ड ऐसी स्थिति में अच्छी सुंदर स्टेट में बैठा हुआ है तो आदमी अपने जीवन को सही रास्ते पे ले जाएगा। अदरवाइज 12th House का लॉर्ड फर्स्ट में बैठा हुआ आपसे कई प्रकार के पास्ट ऋण जो है वो चाहेगा, वो हेल्थ के रूप में आपको ख़राब करके, आपको परेशानी दे के, आपके जीवन को बिगाड़ के भी देखिए वो सब हो सकते हैं। It is all about you, individuality first. आपकी इंडिविजुअलिटी जीवन में चमका देगा, पूरा ब्रह्मांड आपको जानेगा। कहने का मतलब है जहां आप हैं वहां से बहुत ज़्यादा लोग आपको जानेंगे, या आप एक ऐसे जगह चले जाएंगे जहां पे अच्छे घरों में, अच्छे संसार में पैदा होने के बावजूद भी आप जीवन में कुछ नहीं कर पाए, ये याद रखिएगा। लेकिन आपकी एजुकेशन, मंत्र, आपका जो Fifth House है वो आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेगा। ऐसी स्थिति में अगर Fifth House का लॉर्ड बढ़िया बैठा है तो आनंद है। कई बार हमको हमारे मैरिज से रिलेटेड देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है। कई बार हमको बाहर के जो लोग होते हैं, बिजनेस, बिजनेस पार्टनरशिप्स, इन सब रिलेटेड हमको जीवन में प्रॉब्लम्स हो सकती है, हमको अपने करियर में प्रॉब्लम हो सकती है। इस बात को अवश्य याद रखिएगा, जब 12th House का लॉर्ड फर्स्ट में बैठता है तो वो चीज़ों को अफेक्ट करता है, और साथ कौन देता है? Fifth House. जब First House का लॉर्ड ट्वेल्थ में बैठा हो, जब Twelfth House का लॉर्ड सेकंड में बैठा होता है तो प्रभु से मिलने का साधन क्या होता है? Second House, फैमिली। अब यहाँ पे हमको जीवन में अपने परिवार के लिए बहुत कुछ करना होता है। अनकंडीशनल लव दे रहे हैं, अनकंडीशनल रूप से शेयरिंग कर रहे हैं, अपने सामानों की, रिसोर्सेज की चीज़ें कमा रहे हैं उनके लिए, फैमिली के लिए हर प्रकार की वेल्थ जनरेट कर रहे हैं, परिवार के लिए सब कुछ उसमें लगाए दे रहे हैं। उसमें किसी प्रकार का आप ये मत सोचिए कि मैं अपने परिवार के लिए कर रहा हूँ, मैं, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ इतनी ज़्यादा हैं, मुझे वहाँ पे लगे रहना पड़ता है, सारा पैसा हमारा परिवार वाले खा जाते हैं, फैमिली में लग जाता है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में लग जाता है। ये आपका ऋण है जो आपको चुकाना है। इस तरीके से ही चुका के आप अपने आप को मुक्त कर सकते हैं, फ्री कर सकते हैं। जब 12th House का लॉर्ड सेकंड में बैठेगा तो रास्ता क्या है? परिवार से निकल के जाता है भाई, उनकी आप सेवा करिए, शुश्रूषा करिए, सेवा शुश्रूषा करिए, आप उनकी, उनके लिए पैसा खर्चा करिए, रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाइए, अनकंडीशनल रूप से उनकी बातों को समझिए, जानिए, एक्सेप्ट करिए, हर समय तैयार रहिए कि हाँ भाई हम पैसा कमा रहे हैं, ये सौ रुपये कमा रहे हैं, ये लो, ये दो सौ कमा रहे हैं, ये लो, ये तीन सौ रुपये कमा रहे हैं, ये लो। यहाँ पे आदमी कहेगा ये कौन सी बात हो गई, यही बात है, इसी चीज़ के लिए आप चुने गए। वहाँ पे जहाँ पे फिर उस चीज़ से रिलेटेड थिंकिंग बुरी हुई कि हम ही करते जाएं, सारा पैसा हम इन्हीं के लिए कमा रहे हैं, घर के लिए कमा रहे हैं, दवाई में लग गया, पैसे में लग गया, पढ़ाई में लग गया, अपने लिए क्या। फिर देखिए वो बैड एस्पेक्ट यहाँ पे आके शुरू होता है। फिर यहाँ पे शुरू होते हैं अटैचमेंट्स, फिर शुरू होते हैं यहाँ पे उस प्रकार की प्रॉब्लम्स जिसके लिए हम नया कर्मा क्रिएट करने लग जाते हैं। तो जब 12th House का लॉर्ड सेकंड में बैठा है, प्रभु का रास्ता क्या है? देना, शेयरिंग करना, फैमिली। यहाँ पे बैठा हो, आपके कोई यूनिक अट्रैक्शन होगा, कोई ब्यूटी होगी, कोई ज्ञान होगा, चाहे बोलने में चाहे लिखने में, किसी भी प्रकार का। क्योंकि मैंने कहा था 12th House का लॉर्ड जब सेकंड में बैठा होता है, पैसा कमाना, ऐसे व्यक्ति को उसका चेहरा, उसकी स्पीच, उसका ज्ञान, किसी प्रकार की वो गुरु है, कोई प्रीच कर रहा है, कोई ज्ञान दे रहा है, अच्छी सलाह दे रहा है, ये उसके अंदर इनबॉर्न टैलेंट्स होंगे। और वहीं पे 12th House का लॉर्ड अगर खराब स्थिति में बैठा है, जब मैं ये कहूं कि 12th House का लॉर्ड सेकंड में जब खराब स्थिति में बैठा है, वो कई लग्नों के लिए ऐसा हो सकता है। Plus at the same time अब Second House में पता चला और कोई मेलेफिक प्लैनेट साथ में बैठा हुआ है, 12th House का लॉर्ड नीच का है, वक्री है, खराब स्थानों में बैठा हुआ है, तब अब जब 12th House का लॉर्ड सेकंड में आके बैठेगा, पैसे कमाने के लिए प्रॉब्लम हो जाएगी, स्वयं ऐसी सोच हो जाएगी कि सारे का सारा पैसा बर्बाद कर दिया, घर की वेल्थ बर्बाद कर दी, घर का नाम खराब कर दिया, अपनी इंद्रियों पे काबू ही नहीं रख पाए, दूसरा स्थान जो होता है वो हमारी इंद्रियों का होता है, वो हमारे ज्ञान का होता है, वो हमारी दूरदर्शिता का होता है। बारहवां स्थान का लॉर्ड जो होता है वो एक हिडन टैलेंट का होता है, ज्ञान का होता है, स्पिरिचुअलिटी का होता है। अब जब हम वो चीज़ को लेके सेकंड में जाएंगे, हम अपने परिवार में वृद्धि करेंगे, ज्ञान में वृद्धि करेंगे, अपने विवेक में, समझदारी में वृद्धि करेंगे। वही अगर खराब बैठा होगा यहाँ पे, घर परिवार में लड़ाई करेंगे, उल्टा सीधा खाएंगे, हम क्या खाना है क्या नहीं खाना है, किसकी वजह से हमारा जीवन में सत्यानाश हो जाएगा, खा पी के बीमारी ले लेंगे ना भाई। Twelfth House का लॉर्ड जब सेकंड में बैठेगा तो कई प्रकार की चीज़ें हम खा रहे हैं जो हमको नहीं खानी चाहिए और उससे हम बीमार हो रहे हैं, अपने आप में हेल्थ हमारी वेस्ट हो रही है। अब हमको वहीं पे ऋण चुकाने पड़ रहे हैं खाने के द्वारा। हमने सब खा पी तो लिया उल्टा सीधा, अब मालूम पड़ा लाखों रुपया हमारा उसी में चला जा रहा है अपने ऊपर। तो हमको ये भी देखना पड़ता है कि अगर 12th House का लॉर्ड सेकंड में बैठा है और अगर वो गलत तरीके से बिहेव करेगा तो हमारा दिमाग या हमारी सोच कैसे जा सकती है। हम पैसा बर्बाद कर सकते हैं, फैमिली का नाम खराब कर सकते हैं, अपना नाम खराब कर सकते हैं, बुरा बोल सकते हैं, हम बहुत ज़्यादा सेल्फ सेंटर्ड हो सकते हैं यहाँ पे कि भाई हमारी, हमको ये हमारी चीज़ है, हमारा अपना ये है, हमारा अपना वो है। अब ये जो मेरापन आ जाता है चीज़ों पे, एक आधिपत्य जमाना, अधिकार जमाना, ये चीज़ें शुरू हो जाती हैं, वो विघटन का कारण बनती हैं, वो फैमिली में टूट का कारण बनती हैं। कई बार 12th House का लॉर्ड सेकंड में खराब स्थिति में बैठा होता है, वो ये बताता है कई प्रकार के पास्ट लाइफ डेट ऐसे थे जो आपको चुकाने पड़ेंगे और उसमें कई बार फैमिली की हानि भी होती है, स्वयं की हानि भी हो जाती है। हम संसार में, जीवन में, परिवार जो है हमारा, हम या तो उनके लिए सदैव करते रहेंगे या सदैव करने के बाद भी वही हमारा जीवन होगा, कहने का अर्थ है, और या हम करने के बाद भी अपने आप को वहाँ से अकेला पाएंगे। यहाँ पे बहुत ज़्यादा आवश्यक है ये समझ लेना कि हम क्या बोल रहे हैं, क्या खा रहे हैं, किस प्रकार का हम व्यवहार कर रहे हैं, अपना क्या शो कर रहे हैं कि भाई पैसा हमको उसी से अटैचमेंट है, हमको अपने ही लोगों से। अब कई बार जब 12th House का लॉर्ड सेकंड में बैठेगा तो हम कई बार परिवार के लिए करते तो चले जा रहे हैं, करना बनता भी है जैसे मैंने बताया है, लेकिन ये भी सोचना है ना भाई कब तक। अब उसके लिए हम जुटे हुए हैं गलत काम करने, जी परिवार के लिए हम मरे चले जा रहे हैं उनके लिए, ताकि वो हर प्रकार की सुख सुविधा अपने जीवन में उठा सके। अरे भाई, कंट्रोल करना सीखो, कहाँ कितना क्या करना है। ऐसा ना हो कि आपके द्वारा फैमिली में किसी कोई अपने जीवन में गलत रास्तों पे चल पड़े। आप तो बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी उठा रहे हैं, आप तो बहुत पैसा दे रहे हैं वहाँ पे अपने घर परिवार में, लेकिन पता चला वहाँ पे वो अपने कर्तव्य सही तरीके से नहीं निभा रहे हैं। तो कई बार कई लोगों की ऐसी कंप्लेंट हो सकती है कि हमने अपना जीवन सर्वस्व जो है वो घर परिवार के लिए निछावर कर दिया, लेकिन हमको कुछ नहीं प्राप्त हुआ। कई बार हमारे जीवन में पैसे के लेके बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है, ये बात अवश्य याद रखिएगा। पैसे की सेविंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पैसा, ऐसा व्यक्ति कई बार स्वयं के लिए ही बस बस पैसे के लिए सेल्फ सेंटर्ड होता है, जैसे मैंने कहा मेरा मेरा मेरा, तो वो उसी में चला जाता है। कई बार कंजूस प्रवृत्ति भी यहाँ पे देखी जाती है। जब 12th House का लॉर्ड सेकंड में अपने लिए देखिए मारक चीज़ें क्रिएट कर सकता है, कुछ गलत कामों करके तो अपने घर परिवार का नाम, पैसा सब कुछ खराब कर सकता है। ये बात अवश्य याद रखिए। कोई जीवन में ऐसा बाहर का व्यक्ति आके आपके घर परिवार को छिन्न भिन्न कर सकता है जीवन में। वो घर पर कोई बाहर का व्यक्ति हो या अचानक से कोई ऐसा समय हो, अचानक से कोई ऐसी आदतें हों, एक पीरियड हो लाइफ का जो आपके जीवन में आया और आपके जीवन में आपका जो ऋण है वो लेके चला गया आपके, ये बात को अवश्य याद रखिएगा। तो यहाँ पे सात्विक रहना बहुत ज़रूरी है, इन द सेंस कि आप क्या बोल रहे हैं, क्या खा रहे हैं, आपकी क्या सोच है, क्या वैल्यूज़ हैं, इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। व्यक्ति यहाँ पे भी कुछ, जैसे मैंने कहा है, इनबॉर्न टैलेंट्स लेके पैदा हो सकता है, पैसे से रिलेटेड, बिजनेस से रिलेटेड, कोई कला से रिलेटेड, बोलने से रिलेटेड, अपने घर परिवार का तारणहार हो सकता है या अपने घर को, फैमिली को, पैसे को बर्बाद करने वाला हो सकता है। उसके अंदर इतनी सुंदर कला हो सकती है पैसा बनाने में, इतना अच्छा ऑर्गेनाइज्ड हो सकता है, स्ट्रक्चर्ड हो सकता है, क्या बोलना है, कितना मात्रा में बोलना है, पैसा कैसे कमाना है। ऐसे व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति पैसे को लेके बहुत इंट्यूटिव होता है, अपनी फैमिली को लेके, या कभी-कभार जो वो बोल देगा बिल्कुल सत्य निकलेगा। क्यों? क्योंकि सारा जो इंट्यूटिवनेस है वो Second House में आ गया है। यहाँ पे आपको ये बात एक समझनी बहुत आवश्यक है, जब 12th House का लॉर्ड सेकंड में आके बैठेगा तो जीवन में आपको परिवार के थ्रू ही मुक्ति भी प्राप्त होगी, फ्रीडम भी प्राप्त होगा। आप अपने पास्ट लाइफ के ऋण परिवार के लिए चुका रहे हैं, इस बात को आपको समझना पड़ेगा। उसमें रोने गाने की आवश्यकता नहीं है। आ, अनावश्यक चीज़ें आप वहाँ परिवार के लिए मत करें, इतना मत करें जहाँ पे आपको अपने संस्कारों के साथ, अपनी वैल्यूज़ के साथ आपको समझौता करना पड़े, आपकी नाइसनेस दांव पे लग जाए, आपकी सुख शांति दांव पे लग जाए। आप अपने आप को फ्रीडम भी पा सकते हैं। भाई ये एक ऐसा स्थान है जहां पैसे से प्रभु आपको मुक्त भी कर सकते हैं कि भाई इतना पैसा, इतना नाम, इतनी रिकग्निशन आपको प्रदान कर दें आपके अपने सामर्थ्य की वजह से कि आपको उस चीज़ की चिंता ही ना रह जाए। यहाँ पे कई बार हमको हमारे घर की वजह से, हमारे अपने, कई बार हमारी अपनी मन की वजह से भी आप कह सकते हैं कि हमको जो हमारे इमोशंस होते हैं, हमारा घर परिवार होता है, माता जी होती हैं, उसकी वजह से कई बार हमको सेटबैक उठाने पड़ते हैं। हम कई बार हमको चीटिंग, चीटेड फील होते हैं हम इस चीज़ों में। हमेशा बहुत ज़्यादा ध्यान देना है अपनी एजुकेशन में ऐसे व्यक्ति को, बहुत ज़्यादा ध्यान देना है अपनी सोच में, राइटियस सोच को, हम क्या कर रहे हैं, हम क्या सोच रहे हैं, ये सही है या गलत है। अपनी एजुकेशन के लिए बहुत उसको तत्पर यहाँ पे रहना चाहिए, अदरवाइज वो सफ़र कर सकती है। कई प्रकार के आपके जो ये स्पेकुलेशंस, लॉटरी, स्टॉक्स, ये सारी चीज़ें असमय किए हुए बहुत भारी लॉस आपको प्रदान कर सकते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। किसी भी प्रकार के ऐसी चीज़ों की तरफ जाना जो कि उचित नहीं है, जिसको कहा जाए, क्योंकि 12th House में जैसे मैंने बताया कई प्रकार के शुभता के साथ भूत और प्रेत भी रहते हैं। अब जब वो Second House में बैठेंगे, वो भूत प्रेत कौन से हैं? वो नशा है, वो आदतें हैं, वो कई प्रकार की सेक्सुअल एक्टिविटीज़ हैं जो हमको प्रमोट करती हैं, वो एक आइसोलेशन है, वो एक लूजनेस है जीवन की, थॉट की, एक आइसोलेशन है। एक आइसोलेशन होती है अच्छाई के लिए, एक आइसोलेशन आदमी खुद ओढ़ के बैठ जाता है। गलत काम, किसी प्रकार के छुपे हुए ऐसे काम जो जीवन में हमारे घर परिवार के में अशांति ले आए, भूचाल ले आए, इन कामों से सदैव दूर रहना चाहिए। जीवन में कोई ऐसे काम नहीं करने चाहिए जो आपके लिए भारी अप एंड डाउन क्रिएट कर दें लाइफ में, ये अवश्य याद रखिएगा। जीवन में आपको मदद क्या करेगा? यहाँ पे मदद करेगा आपका स्ट्रक्चर्ड होना, आपका रूटीन, आपका, आपका जो है वो रेगुलर वर्क, हार्ड वर्क, ये सब आपको मदद करेगा। कितने कॉम्पिटिटिव हैं आप, आप कितने रेगुलर हैं, कितने ऑर्गेनाइज्ड हैं, कितने स्ट्रक्चर्ड हैं, ये चीज़ें आपकी लाइफ में मदद करेंगी जीवन में। तो जब 12th House का लॉर्ड सेकंड में बैठा हो तो सबसे बड़ा मंत्र आपके लिए क्या है? हार्ड वर्क, स्ट्रक्चर्ड रहना, ऑर्गेनाइज रहना, डिटेल में जाना, प्रेसिजन में जाके रहना। और घर परिवार वालों के लिए, संसार के लिए करते हुए वहाँ से अपने आप को मुक्त रखना, अटैच ना हो जाना, क्योंकि फिर नहीं तो वो कारण बन जाएगा आपके लिए फिर सर्किल का, तो आप अपने आप को मुक्त कर सकते हैं। Twelfth House का लॉर्ड जब थर्ड में बैठा होता है, तब यहाँ पे अब भगवान को पाने का, उस पाथ पे चलने का, मुक्ति का साधन क्या है? Third House में जब बैठेगा तो कोऑर्डिनेशन, आप लोगों के साथ किस प्रकार से कोऑर्डिनेट करते हैं, आप लोगों के साथ किस प्रकार से जुड़ते हैं, आप लोगों के साथ किस प्रकार से कम्युनिकेट करते हैं, इससे आप जो है मुक्ति के पथ पे जा सकते हैं। आपके स्वयं का जो हाथ होते हैं ना, ये हमारे जो दो हाथ हैं, हम इनके द्वारा अपनी मुक्ति का साधन प्रशस्त कर सकते हैं, रास्ता प्रशस्त कर सकते हैं। अच्छे कर्म करके जब Twelfth House का लॉर्ड थर्ड में बैठा होता है तो अपने एक इंडिविजुअल एक आइडेंटिटी बता बना के एक फ्रीडम अपने लिए खुद का खरीद सकते हैं। यहाँ पे वो ये भी बताता है कि इनबॉर्न टैलेंट है हमारे अंदर स्वतंत्र होने का, इनबॉर्न टैलेंट है हमारे अंदर कम्युनिकेशन का, टेक्नोलॉजी का, किसी भी प्रकार की कोई स्किल का, कोई कोई ऐसे टैलेंट का जो हम बहुत पुराना अपने साथ में ही लेके आए। मैंने आपको बताया था Twelfth House का लॉर्ड अपने साथ किसी ना किसी प्रकार का कोई हिडन टैलेंट है, कोई स्किल है, कोई हॉबी है, किसी चीज़ से बहुत ज़्यादा क्लोजनेस शो करता है, तो Third House में वो हम यूज़ करके वो हमको स्वयं पता चलेगा कि हमारे अंदर किस प्रकार की कला है, कोई लिखने की है, कोई धर्म की है, कोई ज्ञान की है, कोई सिंगिंग की है, किस चीज़ की हमारे अंदर कला है। या हम हाथ में बड़े दक्ष हैं, हाथों से कार्य करने में बड़ा दक्ष हैं। तो यहाँ मेरे मेरा कहने का अर्थ ये था कि आपके स्वयं के जो ये हस्त हैं, हाथ हैं, आपको फ्रीडम दिलाने के लिए, मुक्ति दिलाने के लिए आपको आगे बढ़ा सकते हैं। आपके भाई बहनों के प्रति कई प्रकार के जीवन में ऋण हो सकते हैं जो आपको चुकाने पड़े। यहाँ पे कई बार व्यक्ति ये सोच सकता है कि भाई हम अपने बहन भाइयों को हमने बहुत किया, उन्होंने हमारे साथ ऐसा कर दिया, वो फिर भी अच्छे नहीं रहे, वो फिर भी हमारा यूज़ कर लिया। ये सब बातें बिल्कुल भी मत सोचिए, क्यों? क्योंकि अगर बारहवें स्थान का लॉर्ड थर्ड में बैठा है तो वो अपना ऋण लेगा। देखिए ये ऋषि ऋण है, ये आपके पास लाइफ के ऋण हैं, ये आपको चुकाने ही पड़ेंगे। जब आप उसको चुकाएंगे तब आप अपने आप को एलिवेट करेंगे, तब आप अपने आप को मुक्त कर पाएंगे। और Twelfth House का लॉर्ड जहाँ पे भी जाके बैठता है वो क्रिएटिविटी ले जाता है, स्किल ले जाता है, टैलेंट ले जाता है, स्पिरिचुअलिटी ले जाता है, धर्म ले जाता है, एक ऐसे कॉन्शियसनेस को ले जाता है जो हमको मुक्त करा सके। और फिर ऐसी चीज़ों को भी ले जा सकता है जो कि बड़ी विभीत हैं। Third House में बैठा हुआ Twelfth House का लॉर्ड कई बार व्यक्ति को बड़ा सेल्फ सेंटर्ड बना देता है, एक से एक गलत काम करने के लिए वो प्रेरित रहता है कि हाँ भाई चलो ये गलत काम किया जाए, उनको ठगा जाए, वहाँ से पैसा कमाया जाए, ये गलत काम किया जाए, मतलब बहुत हीनियस क्राइम जो होते हैं ना, जिनको हम डिस्क्राइब नहीं कर सकते हैं, या वो बहुत क्रूअल है, बहुत गलत कार्य करने वाला है। क्योंकि Third House क्या है? Third House हमारा ऐसे डिज़ायर का हाउस है, ये ऐसे जो हमको अच्छा या बुरा सोच उदय यहाँ से होता है Third House से, कि भाई हाँ हम कौन सी डिज़ायर्स की तरफ जाना चाहते हैं, अच्छी या बुरी। और 12th House का लॉर्ड जब थर्ड में बैठेगा तो कई बार हम अपने लिए, स्वयं के लिए कई प्रकार के प्लेजर्स, साधन खरीदने के लिए गलत रास्तों पे भी जा सकते हैं। पतन का कारण फिर बनेगा ही बनेगा, आप ये समझ सकते हैं। यहाँ पे क्रिमिनलिटी, यहाँ पे किसी प्रकार की ठग विद्या, कोई पुलिस, कोई जेल, किसी प्रकार का गलत काम आपको सब वहाँ पहुँचा सकता है। कई प्रकार के लॉसेज आपको हो सकते हैं। आपकी ऐसे व्यक्ति की जो विल पावर या करेज या डिटर्मिनेशन, जो उसके अंदर साहस होता है, वो ज़बरदस्त हो सकता है। क्यों? क्योंकि 12th House के लॉर्ड का उसको साथ मिल रहा है। कोई पास्ट लाइफ से रिलेटेड चीज़ उसको डिवाइन गाइड कर रही है उसको यहाँ पे। उसको एक यूँ कह सकते हैं कि उसके अंदर या तो बहुत ज़्यादा वो लालची है, बहुत ज़्यादा वो ग्रीड है, जैसे मैंने कहा बहुत सिंफुल हो सकता है, या वो अपने लिए बहुत स्ट्रक्चर्ड हो सकता है, बहुत मेहनती हो सकता है, अपने जीवन में धीरे धीरे करके अपनी लाइफ को आगे बढ़ा सकता है। कई बार डिलेज होंगे, कई बार परेशानियां आएंगी, कई बार उसको रास्ता नहीं मिलेगा, कई बार वो गलत डिसीजन ले लेगा अपने जीवन में। ले गलत डिसीजन इन द सेंस, सही रास्ते पे चलते हुए भी कई बार हमको ऑब्स्टिकल्स आते हैं, डिलेज आते हैं, हमारे गलत हो जाते हैं वो फैसले, लेकिन फिर भी वो धर्म के या सत्य के मार्ग से डिगेगा नहीं, वो उस पर चलता रहेगा, वो उन सारी चीज़ों से पृथक रहेगा जो कि हमारे अंदर की वासनाओं को जगाती हैं, हमारे अंदर के लालच को जगाती हैं, हमारे अंदर के ग्रीड को जगाती हैं। मैं पालूं, मैं ये कर लूं, मेरी इच्छा ये पूरी हो जाए, मैं ये चाहता हूं, इन चीज़ों से वो ऊपर बढ़ जाता है और या फिर वो उसी में पड़ जाता है और वो फिर पतन का हमारे कारण बनता है। फिर वो चीज़ें बांधने लग जाती हैं ना एक दूसरे के साथ। फिर तो आप ये समझ लीजिए, ऐसा व्यक्ति जब 12th House का लॉर्ड थर्ड में बैठा है तो पता चला पढ़ाई लिखाई चौपट कर ली, अपनी जीवन में किसी लव रोमांस इनमें पड़ गए, वो पैसा खराब कर गया, वो जीवन खराब कर गया, संतान की ओर से हमें प्रॉब्लम आ रही है। भाई अपने कर्म कई चीज़ों के खराब रहे तो अब आगे उन चीज़ों से रिलेटेड हमको प्रॉब्लम आती है, हेल्थ इश्यूज आ रहे हैं, डिसीज आ रही हैं, ऋण बढ़ रहे हैं हमारे जीवन में, वो सब देखिए प्रॉब्लम का विषय हमारे लिए हो सकता है। हमको अपने जीवन में जिसको कहते हैं ना शांति, संतोष, एक सुख की नींद, वो नहीं प्राप्त हो रही। भाई हमने कर्म ही अपने ऐसे खराब कर लिए हैं, हम ऐसे द्वंद्वों में पड़ गए हैं, ऐसी परेशानियों में पड़ गए हैं अपने स्वयं के द्वारा कि हमने अब एक नए अध्याय शुरू कर लिए। जैसे आप यहाँ कह सकते हैं ना कि 12th House का लॉर्ड जब थर्ड में बैठा होगा तो ये नया अपने लिए इन्होंने चीज़ें गढ़ ली हैं जो कि अब उनके आगे के लिए बड़ी परेशानी यहाँ पे क्रिएट करने वाली हैं। यहाँ पे कई बार व्यक्ति की will power, determination, करेज, साहस इतना ज़बरदस्त होगा और कभी जीवन में वो सारी चीज़ों को ढूंढता ही रह जाएगा कि भाई हम ये लाए कहाँ से करने के लिए, हम कैसे स्वतंत्र हों, कैसे फ्रीडम हमको पाएँ। कई बार हमारे दोस्त हमारे जीवन में पतन का कारण बन जाएगा, हमारी स्वयं की सोच, हमारी आदतें, हम उसी के एक तरीके से अपनी डिज़ायर्स के, हम राइट, हमारे पास हमने गोल डिसाइड नहीं किया, हम किसी चीज़ को डिटेलिंग में देख नहीं रहे हैं। अगर 12th House का लॉर्ड थर्ड में बैठा है, हमको प्रिसीजन की ज़रूरत है, हार्ड वर्क की ज़रूरत है, डिटेलिंग की ज़रूरत है, यहाँ पे फोकस की ज़रूरत है। आपका साधन क्या है, आपको जाना क्या है, आप अपने रास्ते नहीं तय कर रहे हैं, डायरेक्शन नहीं तय कर रहे हैं, तब तो यहाँ पे भूचाल मच सकता है। लाइफ यहाँ स्टैंड ही नहीं होगी, आप यूँ कह सकते हैं। डिज़ायर तो है, लाइफ को चालू करने की इच्छा तो यहाँ है, उसके बाद यहाँ कुछ नहीं है, क्योंकि ना प्लेटफॉर्म है, ना कोई रास्ता है, ना कुछ बनाया जीवन में जिसके ऊपर चल सकें। अब मालूम पड़ा Third House की चीज़ें भाई बहन बंधु यार दोस्त मित्र उनके पीछे पड़े हुए हैं। वो कई ऐसे काम जीवन में हैं जो हमें नहीं करने चाहिए, हम उनमें पड़े हुए हैं। वहाँ सारा का सारा अपना रिसोर्सेज दिए दे रहे हैं, अटैचमेंट दिए दे रहे हैं, हासिल वहाँ से कुछ नहीं हो रहा है। 12th House का लॉर्ड थर्ड में बैठा होता है, एनर्जी बड़ी रेस्टलेस होती है, बहुत कभी कभार एक्टिवेटेड होते हैं। कहते हैं ना एक आदमी को जुनून है कुछ काम करने का, उसको बहुत अंदर से एक पैशन है यहाँ पे, क्योंकि 12th House उन चीज़ों से जुड़ा हुआ है। अब पैशन से जुड़ा हुआ है, वो क्या हिडन पैशन है, उसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें हैं, वो Third House में आया तो वो एक जिसको कहते हैं ना मूवमेंट बनाए रखता है, कुछ नया करना है, कुछ अलग करना है, कुछ ये करना है। अच्छा, वो एक अच्छी चीज़ है उन व्यक्तियों के लिए जो जीवन में अपने सही रास्ते पे इस 12th House के लॉर्ड को इस्तेमाल कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं। अदरवाइज कई लोग फिर एक जगह टिक नहीं पाते, हजारों प्रकार के लॉसेस कर देते हैं जीवन में। कई, अ, अ, जीवन में कई बार इमोशनली किसी से जुड़ नहीं पाते हैं, जिसको कहा जाता है ना हम जुड़ नहीं, कई बार बहुत प्रैक्टिकल हो गए, बहुत सख्त हो गए, बहुत सेल्फ सेंटर्ड हो गए, अपना ही जीवन में देखा, हमेशा इसको यूं करके देखें कि अपना पैसा कमाने में लगे हुए हैं, तो हम उन्हीं चीज़ों में अटैच होकर रह जाएंगे, तो हमको कहाँ से मुक्ति मिलेगी, कहाँ से संतोष मिलेगा, कहाँ से हम वो एक पल ढूंढ पाएंगे जहाँ पे हम प्रभु के साथ साक्षात्कार भी कर पाएँ, सोच भी पाएँ कि कुछ ऐसी चीज़ है भी इस धरती पे, हम उनकी निकट जा पाएँ, कुछ उनकी प्रशंसा गा पाएँ, कुछ उनका भजन गा पाएँ, कुछ तीर्थ कर पाएँ। हमको समय ही कहाँ मिलेगा, हम तो लगे हुए हैं उसी आपाधापी में अपना, वो हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट करता है। वैसे 12th House का लॉर्ड थर्ड में बैठा हुआ ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में ये समझ ले, वो जीवन में कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्रिएट कर सकता है या बर्बाद कर सकता है अपने आप को अपने हाथों के द्वारा, अपने कर्मों के द्वारा या अपनी सोच या डिजायर्स के द्वारा। इस बात को वो अवश्य याद रखे। जो लॉसेज होने हैं, जो एक्सपेंडिचर्स होने हैं, जो लोग हमारे जीवन से जाने हैं, उनको जाने दीजिए। जो लॉसेज होने हैं उनको आप कर्टेल कर सकते हैं। जो एक्सपेंडिचर होते हैं वो आपके हाथ में, वो आपकी सोच पे, आप राइट थिंकर हैं या बैड थिंकर हैं, या आप ऐसे थिंकर हैं जो सिर्फ अपनी, जिसको कहा जाता है ना, आकांक्षाओं को या अपनी सेक्सुअल एक्टिविटीज़, क्योंकि 12th House का लॉर्ड देखिए जब थर्ड में बैठता है तो ऐसा आदमी जो है वो सेक्सुअली भी बहुत ज़्यादा एक्टिव होता है, उसके अंदर बहुत ज़्यादा इस चीज़ का वो होता है। अब वही कई चीज़ें प्रमोट करता है ना लाइफ में, देखिए भोग कई चीज़ें प्रमोट करता है, तो आदमी का दिमाग अस्थिर हो सकता है और वो अपने आप को डिसबैलेंस कर सकता है। तब आप ये कह सकते हैं 12th House का लॉर्ड थर्ड में बैठ के जो एक मुक्ति का साधन बन सकता था, एक फ्रीडम का साधन बन सकता था, प्रभु के पाने वाला बन सकता था, वो फिर से उसी नरक में और चक्कर में पड़ के रह जाता है। जहां जिनकी मदद करनी पड़े, जितना काम करना पड़े अपने हाथों के द्वारा से करते रहिए और उससे मुक्त होके रहिए, वही आपके लिए सबसे उत्तम साधन है। 12th House का लॉर्ड जब फोर्थ में बैठता है तो आपका जो मुक्ति का साधन कह लीजिए, प्रभु का साधन कह लीजिए, वो निकल के आता है आपके अपने स्वयं के हृदय से, घर से। आप अपने घर में हैप्पीनेस प्रदान कर पाएँ, आप अपनी माता जी की सेवा कर पाएँ, आप अपनी, अपने मन को, अपनी आकांक्षाओं को, अपनी सोच को शुद्ध रख पाएँ, पवित्र रख पाएँ। तब आप मान के चलिए कि 12th House का लॉर्ड फोर्थ में बैठा हुआ आपको प्रभु की तरफ ले जा रहा है। अच्छा, जब 12th House का लॉर्ड फोर्थ में बैठा होता है तो कई बार ऐसे व्यक्ति के लिए आप मान लीजिए पूरा संसार और पूरा ब्रह्मांड उसके घर ही में चला आया है, उसके अंदर ही चला आया है। ऐसा व्यक्ति जीवन में जब Twelfth House का लॉर्ड फोर्थ में बैठा होता है तो कहीं ना कहीं प्रभु से तो कनेक्टेड होता ही होता है, धर्म से, ज्ञान से, साइकोलॉजी, अकल्ट, स्पिरिचुअलिटी, स्वयं को मुक्त करने का साधन ढूंढता है ऐसा व्यक्ति। और Twelfth House का लॉर्ड जब फोर्थ में बैठा हुआ होता है तो ऐसा व्यक्ति कई बार कई ऐसी चीजों से ग्रसित होता है, फिर वही वाली बात जो कि गलत सोच की तरफ ले जाती है हमारी बातें। किसी प्रकार के मन में वो मुंह में राम और बगल में छुरी वाली बात हो सकती है। हमेशा सेक्सुअल एक्टिविटीज़ के बारे में वो सोचता रह सकता है, कैसे आनंद भोगा जाए, कैसे सुख भोगा जाए, क्योंकि बारहवां स्थान देखिए प्लेजर का भी है और फोर्थ में बैठेगा उसके अंदर के कौन से सुख हैं, कौन सी आनंद लिए जाए, कौन सा मजा लिया जाए, आज कौन सा ये किया जाए, ये हो सकता है। उन आदतों का देखिए वो सेवक हो सकता है, दास हो सकता है, अपनी एजुकेशन खराब कर सकता है, अपनी अर्ली लाइफ बर्बाद कर सकता है। इन्हीं सारी चीज़ों में एजुकेशन खराब हो जाएगी, अर्ली लाइफ खराब हो जाएगी। माता जी बहुत स्पिरिचुअल हो सकती हैं ऐसे व्यक्ति की, या किसी प्रकार को उनको हेल्थ इश्यूज हो, उनके जीवन में प्रॉब्लम्स हो माता जी के, क्योंकि Twelfth House का लॉर्ड जब फोर्थ में आके बैठता है तो कई बार ये सारी चीज़ें दिखाता है, प्रॉपर्टी प्राप्त होती हैं ऐसे व्यक्ति को। जैसे मैंने कहा Twelfth House का लॉर्ड जो है अपने अंदर पुराने समय का, पास्ट का बहुत सारा शुभता भी अपने अंदर समेटे हुए है, सोच भी समेटे हुए है अपने अंदर। आपके अंदर वो क्या है, और उसके अंदर ये भी आता है भाई कि हाँ प्रॉपर्टी की बात हो रही थी, सॉरी, अब प्रॉपर्टी उसको बड़ी अच्छी मिल रही है, या कई लोगों के साथ क्या होगा जी, उनके जीवन में कभी घर ही नहीं हो पाएगा, घर में सदैव कलेश बना रहेगा, घर में सदैव बीमारी बनी रहेगी, खर्चे बने रहेंगे सदैव, क्योंकि बारहवां स्थान देखिए खर्चे से संबंधित है, तो हमेशा घर में किसी ना किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम बनी रहेगी, सुख की हानि होती है, हैप्पीनेस की हानि होती है जब Twelfth House का लॉर्ड फोर्थ में बैठा हुआ होता है। और हम स्वयं को एलिवेट कर सकते हैं, यहाँ पे हम उस लेवल पे पहुँच सकते हैं जहाँ पे हम प्रकांड पंडित बन जाएं, ज्ञान के, शुभता के, लोगों अपने अपने आप को पवित्र करके, अपने आप को शुद्ध करके जीवन में हम प्रभु से साक्षात्कार कर रहे हैं। घर में ही बैठे हमको हर प्रकार की दुनिया के लोग जान रहे हैं, मान रहे हैं, समझ रहे हैं। हम बैठे हुए ब्रह्मांड का चक्कर लगा रहे हैं। हम स्वप्न तो देख रहे हैं, लेकिन वो स्वप्न हमको मुक्त कर रहे हैं। जीवन में अब घर के प्रति अटैचमेंट हो जाना, माताजी के प्रति अटैचमेंट हो जाना, अपने सुख के प्रति अटैचमेंट हो जाना, फिर मोह का कारण है और फिर वो कष्ट का कारण बाद में बनेगा ना। देखिए, वज्रपात जरूर होगा। बारहवें स्थान का लॉर्ड जहां पे बैठा होगा वो अपने तरीके से पेन, वज्रपात अवश्य आदमी को जीवन में दे सकता है और वहीं से फिर आनंद भी निकलेगा, वहीं से फ्रीडम भी है, वहीं से मुक्ति भी है। चौथे स्थान में बैठा हुआ बारहवें स्थान का स्वामी आपकी जड़ें हिला सकता है। एजुकेशन, सोच, नींव, घर, परिवार, सुख, शांति, कई प्रकार के आपके मन को ठेस लगना, कई प्रकार को आप स्वयं उसके उत्तरदायी होंगे। जब आपके मन को ठेस लगेगी, आप कई बार स्वयं ऐसे काम करेंगे जहां पे आपका मन कुचला जाएगा, रगड़ा जाएगा, तब वो आप उसको ये सोच के चलें कि अरे भाई ये किसी के साथ मन लगाना, किसी के साथ हृदय लगाना अच्छा था नहीं था। कौन कह रहा है भाई किसी के साथ मन लगाइए आप? आपका काम है ड्यूटी करना, घर में शांति क्रिएट करना, घर के प्रति उत्तरदायी होना। Twelfth House का लॉर्ड फोर्थ में बैठा है, ऋण है आपका घर के प्रति, लोगों के प्रति, वहां के माता के प्रति। आप उनके सुख की काम लिए काम करिए ना। सुख के प्रति तो है आपका ऋण, लेकिन यहाँ आपका सुख नहीं आ रहा है। यहाँ पे आदमी गलत ना सोचे। अब Twelfth House का लॉर्ड फर्स्ट में बैठा हुआ है तो ये ना सोचे हमारा अपना सुख हमको यहाँ पे देखना है, नहीं, अपने आप को हमको क्रिएट करना है दुनिया के लिए। उसी तरीके से Twelfth House का लॉर्ड फोर्थ में बैठा है, अपने अंदर के भूत को, जिन्नों को, जितने प्रेत हैं उन सबसे छुटकारा पाना है। क्यों? क्योंकि जब हम शुद्ध होंगे, हम जब अपने आप को जब हम अपने आप को अनलिमिटेड कर पाएंगे तभी तो हम सबको प्रेम दे पाएंगे, सबको सुख दे पाएंगे। यहाँ पे अपने सुख की बात नहीं हो रही है। नहीं तो कई बार आपकी अपनी इच्छाएं, आपके अपने सुख, आपकी अपने जिसे कहते हैं ना, मेरा घर, मेरे कपड़े, मेरी चीज़ें, मेरा वो, वो सारी चीज़ें कई बार ट्रबल का कारण बनेंगी। लोग हमको प्रसन्न करें, लोग हमको चाहें, लोग हमारे साथ सुख उठाएं, लोग हमको सुख दें। क्यों देंगे भाई? कई बार कई लोग ऐसा नहीं देंगे, कई लोग आपको ऐसे बैड एक्सपीरियंसेस जीवन में देंगे जहाँ पे आप फिर अंदर कहेंगे ओहो ये तो कहानी खराब हो गई, अच्छा भाई चलो प्रभु के रास्ते चलो, शांति वहीं मिलेगी, सुख वहीं मिलेगा। अकेले में रहना, अकेले में रमण करना, आइसोलेशन, ऐसे व्यक्ति को घूमना पसंद है। ऐसे व्यक्ति बहुत अच्छा गाइड होता है, टीचर होता है, फिलोसफर होता है, अकल्ट ज्ञान, गुरु, टीचर, बहुत कुछ काम कर सकता है। लोगों को उनकी परेशानी से मुक्ति प्रदान करने वाला हो सकता है। क्रिएटिव बहुत होता है, हर प्रकार के गुण होंगे उसके अंदर। वो ऐसा व्यक्ति हो सकता है जो लोगों को उनकी बातों का अर्थ समझा दे, लोगों के अंदर के मन की बात समझ जाए, लोगों को पेन से रिलीव कर दे। वो डॉक्टर है, वो कहीं ऐसी जगह में काम कर सकता है, कहीं एनजीओ में काम कर रहा है, कहीं पुनरुत्थान में काम कर रहा है, कहीं ऐसा वो डॉक्टर है जो हीलर है, गाइड है, ऐसी जगह काम कर रहा है जहाँ पे घूम घूम के लोगों को बहुत सारा ज्ञान दे रहा है, या उसको वो चीज़ें अच्छी लगती हैं भाई। वो उसको जीवन में घूमना उसको सुख प्रदान करता है। और घूमना एक अच्छे लेवल पे, ये नहीं है कि अब घूम रहे हैं जी तो साथ में और कई प्रकार के व्यय हो रहे हैं, और वो व्यय कौन से हो रहे हैं? हमारे अपनी गलत आदतों में कोई शराब चल रही है, कोई गलत सेक्सुअल चीज़ें चल रही हैं अपने जीवन में, तो वो फिर फिर प्रॉब्लम यही आगे खड़ी होती है कि आदमी अपने मन की मलिनता को दूर नहीं कर पाता है। जब वो बाहर भी निकले अगर लाइफ में, तो भी अपने आप को शुद्ध रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Twelfth House का लॉर्ड फोर्थ में बैठा है, अब की बार सबसे बड़ा टेस्ट है आपकी पवित्रता का, आपकी शुद्धि का। आप वो मेंटेन करके रखिए, आपको यहाँ पे किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं आएगी। बेफालतू के अटैचमेंट मत रखिए, क्योंकि आपको कई बार कई लोगों से सुख नहीं मिलेगा, कई लोगों से आनंद नहीं मिलेगा, कई लोगों से लाभ नहीं मिलेगा, फिर भी आप वहाँ मरे चले जा रहे हैं, झूठे चले जा रहे हैं, और अंततः वो आपके दुख का कारण बन रहा है। तो भैया समझो, शेयर करो, भूल जाओ उन सारी चीज़ों को ना, वहाँ प्राण मत दे दो। ऐसा व्यक्ति बहुत गहरा होता है, बहुत गहराई लिए हुए होता है, सोच में, ज्ञान में, धर्म में, अपनी बातों में बहुत गहरा होता है। यहाँ पे देखिए अनकंडीशनल लव, प्रेम लोगों को देते रहिए, सुख देते रहिए, अटैच मत होइए। अपने लिए सुख कहाँ से मांगिए कि भाई हमको अकेला कोना मिल जाए, हम आनंद में पड़े रहें, सुख में पड़े रहें, राम भजन करते रहें, गोपाल का नाम जपते रहें, राधा राधा करते रहें, वो हमारा आनंद है, वो हमारा असली सुख है। हम अपने आप को शुद्ध रख पाएं, प्योर रख पाएं, शांति, सुख, आनंद स्पिरिचुअलिटी के अलावा, चीज़ों को त्याग करने के अलावा कहीं नहीं मिलेगा। ये बात याद रखिए। ये मन ही है जो Twelfth House का लॉर्ड जब Fourth House में बैठेगा, ये मन ही है जो आपके जीवन को बना देगा या बिगाड़ देगा। आपकी अंदर की इनर इंजीनियरिंग को ये बिल्कुल खराब कर सकता है, और जिससे फिर कई प्रकार के आप गलत कामों को देखिए यहाँ पे प्रेरित हो सकते हैं, गलत रिश्ते, गलत दोस्त, गलत तरीके से जीवन में चलना, गलत तरीके से अपने आप को कंडक्ट करना, गलत डायरेक्शन में जीवन में बढ़ जाना और सब कुछ गलत हो जाना यहाँ पे। और वैसे Twelfth House का लॉर्ड फोर्थ में बैठा हुआ है घर, परिवार के सुख के लिए, सब चीज़ों के लिए अनकंडीशनल वैसे ही आदमी कर रहा है, बड़ा धीरज वाला है, बड़ा ज्ञानवान है, अपने में रमता रहता है। वो अंदर से ही, शुरुआत से ही एक साधुता लेके पैदा हुआ है, एक वैराग्य लेके पैदा हुआ है। वो जहाँ बैठ जाता है उसके लिए वो कैलाश है, वो जहाँ बैठ जाता है उसके लिए वहाँ वृंदावन है। ये सोच होनी चाहिए। ये जो मन है, जब 12th House का लॉर्ड फोर्थ में बैठेगा तो आपको कई बार लालच देगा, कई प्रकार की उन चीज़ों की तरफ आपको आकर्षित करेगा जो आपको बंधन में डालें, जो आपको लालच में डालें, मोह में डालें। उन चीज़ों को पोषित मत करिए। अदरवाइज जो फ्रीडम चाहते हैं, जो मुक्ति चाहते हैं, जो आनंद चाहते हैं, जो सुख चाहते हैं, जो असली नींद चाहते हैं, प्रभु का नाम लेके आनंद से सो रहे हैं, वो कभी भी नहीं मिल पाएगा। वो वो आपको चक्कर में डाले रहेगा, कोई गहरे पेन देगा, कोई गहरे डिटैचमेंट्स देगा, कोई गहरा वज्रपात आपको देगा Fourth House से रिलेटेड 12th House का, कि भाई इसका मन टूट जाए, विरक्त हो जाए, बैरागी हो जाए, इसका इंटरेस्ट लूज हो जाए कुछ चीज़ों से रिलेटेड। जो ये चीज़ें बड़ी अच्छे से चाहता है, लाओ हम इससे छीन लें, देखें ये किस प्रकार से रिएक्ट करता है, क्या करता है। ये सारी चीज़ें देखिए होने यहाँ पे जब 12th House का लॉर्ड फोर्थ में बैठता है, और वैसे आदमी ग्रेट थिंकर, ग्रेट एक जिसको कहा जाए स्वयं वो माँ रूप होता है। आप ये मान के चलिए जब 12th House का लॉर्ड फोर्थ में बैठा हो तो आपको एक माँ की तरह जीवन को पोषित करवाना है सबके, अपने नहीं। खुद तो अपने में शुद्धता, माँ अपने लिए तो बेचारी क्या करती है सभी जानते हैं, वो सभी के लिए करती है और अपने लिए कभी कुछ नहीं करती है। लेकिन हमको वैसे ही बनना है जब 12th House का लॉर्ड फोर्थ में बैठा हो। कई बार हमको हमारी अपनी आदतें, हमारी जिसको कहा जाता है ना एक स्ट्रक्चर, रूटीन नहीं है, वो हमको प्रॉब्लम दे सकती है लाइफ में। हम कंपटीशन से बच सकते हैं उन सारी चीज़ों, अरे हम इसमें ना पड़ें, हम उसमें ना पड़ें, हम भाग जाएंगे, पलायन कर जाएंगे, कोई परेशानी आ रही, कोई दुख आ, इजी रास्ता ढूंढने लगेंगे, वो कष्ट का कारण बन जाएंगे। ये बात को याद रखिए जीवन में आप अपने। और दूसरी बात, गहराई, गूढ़ता, रिसर्च, स्पिरिचुअलिटी, अकल्ट, ये सारी चीज़ें आपको मदद करने वाली हैं। 12th House का लॉर्ड जब फोर्थ में बैठा हो, करियर से रिलेटेड बहुत प्रॉब्लम आ सकती है। 12th House का लॉर्ड जब फोर्थ में बैठा हो तो अपनी इंजीनियरिंग, अपने आप को सही रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसलिए लगन का लॉर्ड ऐसी स्थिति में अगर खराब है तो बहुत बड़े भूचालों से आपको हो सकता है निकलना पड़े। क्यों? क्योंकि लगन का लॉर्ड ही आपके मन को फिर सही रास्ते पे लगाता। अब अगर वो भी खराब हो गया तो अब फिर संवारेगा कौन? जैसे कहा जाता है ना, अब जब राम जी ही चले गए तो अब बचाएगा कौन भाई? तो अब वही वाली बात है, लगन का लॉर्ड ऐसी स्थिति में अगर खराब है तो कई वज्रपात आपको सहने पड़ेंगे। अब 12th House का लॉर्ड जब फिफ्थ में बैठा हुआ होता है तब हमारे जीवन का वो हिस्सा जो छुपा हुआ है, एक हिडन टैलेंट है, जो स्वतंत्र होना चाह रहा है, वो Fifth House में चला गया। अब रास्ता प्रभु को ढूँढने का, फ्रीडम का, मुक्ति का कहाँ से प्रशस्त हो सकता है, कहाँ से निकल सकता है? प्रेम के द्वारा। हम अनकंडीशनल प्रेम कर रहे हैं लोगों से, हम अनकंडीशनल रूप से लोगों का स्नेह कर रहे हैं, साथ दे रहे हैं उनका। अपने इसमें लव मैरिज की भी संभावना है, संतान के लिए भी हम अनकंडीशनल रूप से उनको प्रेम कर रहे हैं, हमारे सहयोगियों को, हमारे स्टूडेंट्स को, हम उनके साथ बड़ा लगाव करते हुए चल रहे हैं जीवन में। Twelfth House का लॉर्ड फिफ्थ में बैठा हुआ हमको यही तो सिखाएगा ना कि आप कैसे मुक्त हो सकते हैं। हम कई बार लोगों के साथ जुड़ेंगे, उनका फ़ायदा कराएँगे, उनको नॉलेज देंगे, उनको ज्ञान देंगे, क्योंकि Fifth House का है का है, ज्ञान का है, नॉलेज का है, इंटेलिजेंस का है, गाइडिंग का है, एडवाइजिंग का है, लोगों को राइट काइंड ऑफ एडवाइजिंग का है। हम कैसे अपने आप को मुक्ति की तरफ ले जाएंगे, कैसे हमको संतोष मिलेगा? लोगों से स्नेह करके, जैसे मैंने बताया, राइट एडवाइस दे के, खुद नॉलेज लेके, खुद ज्ञान लेके बहुत क्रिएटिव हो सकते हैं। कोई ऐसे टैलेंट गाने का, बजाने का, कोई इंस्ट्रूमेंट बजा रहा है, कोई गा रहा है, कोई लिख रहा है, बहुत क्रिएटिव हो सकते हैं। Twelfth House का लॉर्ड फिफ्थ में बैठा हुआ होता है, कोई ना कोई पूर्व जन्म से रिलेटेड हमारे अंदर टैलेंट अवश्य हो सकता है। वो कौन सा प्लानट है, क्या शो कर रहा है, वो देखिए एक अलग बात है, पृथक बात है, लेकिन होता अवश्य है। ज्ञान में, नॉलेज में, क्रिएटिविटी में बहुत मन लगता है ऐसे व्यक्ति का। ऐसा व्यक्ति सदैव पढ़ता भी रहना चाहता है। जब Twelfth House का लॉर्ड फिफ्थ में अच्छी तरीके से अगर हम लोग उसका मतलब जान रहे हैं या सही सोच रखता है, राइट तरीके का डिसीजंस लाइफ में लेता है कि भाई हम ये काम करेंगे तो देखिए गलत है, ये काम करेंगे हम अपने जीवन में तो ये सही है, तो हम सही रास्ते की तरफ चलेंगे। Twelfth House का लॉर्ड फिफ्थ में बैठा हो आदमी कई बार अपनी कई आदतों का गुलाम हो जाता है, सेवक हो जाता है, अब उन्हीं के पीछे लगा रहता है जीवन में। सट्टा, जुआ, लॉटरी, स्पेकुलेशंस, पढ़ाई ना करना, ये सारी चीज़ें उसके अंदर आ सकती हैं। उसका दिमाग, उसका ज्ञान हर प्रकार की गलत चीज़ों की तरफ जा सकता है। पता चला वो लव में, रोमांस में पड़ा हुआ है, उसने अपनी एजुकेशन चौपट कर दी, और या शादी होने के बाद भी वो इन चीज़ों में पड़ा हुआ है जो कि गलत हैं। Twelfth House का लॉर्ड जब फिफ्थ में बैठे तो उनके जीवन में प्रेम इतना है कि भाई वो सही पात्रों को देने की बजाय वो सभी में बांट रहे हैं प्रेम। वो देखिए स्थिति सही नहीं होती, उस चीज़ के लिए मैं कह रहा हूँ। तो आप अपने बच्चों के लिए, अपने साथ के लोगों के लिए जो आपके आपके लाइफ पार्टनर हैं, उनके लिए आप सदैव उन्हीं को प्रसन्न करके, उन्हीं को प्रेम दे के आप एक आगे की तरफ अपनी यात्रा कर सकते हैं। Twelfth House का लॉर्ड जब फिफ्थ में बैठा होता है तो ऐसा व्यक्ति जो है अपने जीवन में कई बार कई क्रिएटिविटी, स्किल्स, कई मित्रों के ऊपर, कई चीज़ों के ऊपर बहुत पैसा स्पेंड करता है, खर्चा करता है। कई बार अपनी आदतों के लिए कोई मंत्र, पूजा, शास्त्र, स्पिरिचुअलिटी, इनसे बहुत ज़्यादा जुड़ा होता है, इनसे बहुत ज़्यादा प्रभावित होता है। कई बार हम जिन चीज़ों को चाहते हैं, जिनको हम प्रेम करते हैं, वो हमको ठेस पहुंचाएंगी, दुख पहुंचाएंगी, हमारे इनर फ्रस्ट्रेशंस को जो जगाएंगी। हम ये पढ़ना चाहते थे, नहीं पढ़ पाए, हम वो पोजीशन जीवन में चाहते थे, नहीं मिल पाई। ये फ्रस्ट्रेशंस जन्म लेंगी, ये हमारे जीवन की जो है आपाधापी होगी अपने माइंड की, हमारे इंटेलेक्ट की। जीवन में समझदार और ज्ञानी बहुत हो सकता है, लेकिन जिस पोजीशन में पहुंचना था आदमी सोच रहा हम वहाँ नहीं पहुंच पाए, जो चीज़ पढ़नी थी, जो सब्जेक्ट पढ़ना था, जो ज्ञान लेना था, हम हम वो नहीं कर पाए, तो जो चीज़ें हमको चाहिए वो हमें नहीं मिल पाई। कई बार ऐसा व्यक्ति को लग सकता है। Twelfth House का लॉर्ड जब फिफ्थ में बैठता है तो Fifth House ये याद रखिए हमारे पूर्व जन्म के अच्छे और बुरे फलों से रिलेटेड होता है, और Twelfth House का लॉर्ड लॉसेस से रिलेटेड होता है। अब अगर आपके Fifth House का लॉर्ड यहाँ पे खराब स्थिति में बैठा है, रॉन्ग जजमेंट, रॉन्ग हैबिट्स, बुरी आदतें हमको जीवन में पतन की तरफ ले जा सकती हैं। वो हमको ऐसे ऐसे समय दिखा सकती हैं जो कि हमारे जजमेंट रॉन्ग हो जाए, हमारी संतान से रिलेटेड प्रॉब्लम हो जाए, हमारे किसी प्रकार से जो प्रेम से संबंधित है हमको उसके उत्तर ना मिले, हमको वो साथ ना मिले, हमारी अपनी हैबिट्स ख़राब हैं, आदतें ख़राब हैं, किसी प्रकार का स्पेकुलेशन, जुआ, इन सारी चीज़ों से रिलेटेड हमने अपने आप को भ्रष्ट कर लिया, ख़राब कर लिया, पढ़ाई नहीं करी, ज्ञान नहीं लिया, एक एब्सेंट माइंडेडनेस हो गई। Twelfth House का लॉर्ड फिफ्थ में जहाँ बैठ के आदमी को बहुत प्रखर, बहुत इंटेलिजेंट, बहुत ही ज्ञान का एक समझ लीजिए बहुत प्रमुखता से उसको दे सकता है, वहीं उसका ज्ञान ही काम नहीं आ रहा। पढ़ लिख तो लिया लेकिन उसका किसी काम ही नहीं आ रहा। ये सारी चीज़ें भी देखिए हो सकती हैं। जिन चीज़ों को हम चाहते हैं, जिन चीज़ों को हम लगाव करते हैं, वो हमको नहीं मिल पाती हैं, वो फ्रस्ट्रेशन क्रिएट करती हैं जीवन में। कई बार कुछ लोग जो हमारे साथ के हैं वही हमको नीचे घसीट ले जाते हैं, डाउन कर देते हैं हमारी लाइफ में। Wrong judgments, wrong decisions, wrong path पे चल पड़ना, ये सब पास्ट लाइफ से रिलेटेड शुभता अगर नहीं है वहाँ पे तो ये सब चीज़ें देखिए यहाँ क्रिएट हो सकती है, क्योंकि देखिए पांचवा स्थान हमारे जीवन में सीट ऑफ इंटेलिजेंस है, ज्ञान है, हमारा सोचना है, हम किस तरीके से सोचते हैं, किस प्रकार से जजमेंट लेते हैं, किस प्रकार से लोगों को सलाह देते हैं। तो मैंने आपको बताया जब 12th House का लॉर्ड फिफ्थ में बैठा होता है तो ऐसे आदमी का कार्य होता है लोगों को प्रेम करना, लोगों को सही एडवाइस करना, सही तरीके से काउंसिल करना कर, लेकिन ये नहीं है कि उनके साथ अटैच हो गए, अब उसका मान चाहिए, उसका सम्मान चाहिए, उसकी ये चीज़ें चाहिए, तो फिर वही वाली बात है, फिर वो बंधन क्रिएट करता है। हम लोगों के साथ कर रहे हैं, वो बंधन क्रिएट कर रहा है। अपने आप को मुक्त रखिए उन चीज़ों से रिलेटेड। कई जिनको हम प्रेम करते हैं, कई लोग हमको दुख पहुंचाएंगे, कई लोग हमारे जीवन से चले जाएंगे जिनको हम बहुत लगाव करते हैं, या कई ऐसी चीज़ें जिनको हम लगाव करते हैं वो हमको प्राप्त नहीं हो पाएंगी। वो आपकी डेस्टिनी है, वो लिखी हुई है, उसको एक्सेप्ट करना सीखिए, त्यागना सीखिए, छोड़ना सीखिए, अपने आप को लोगों के लिए समर्पित करिए, प्रेम समर्पित करिए, अपना ज्ञान समर्पित करिए, अपना अच्छा थॉट समर्पित करिए, किसी से ईर्ष्या मत करिए, कोई बैड हैबिट अपने जीवन में मत लेके आइए, क्योंकि पांचवा स्थान हमारी हैबिट्स का भी है, हमारी लाइकिंग का भी। अब आपकी लाइकिंग क्या है? प्रभु, अच्छाई, ज्ञान, अच्छे मित्र, या जुआ, सट्टा, लॉटरी, गलत काम कर रहे हैं, गलत चीज़ें देख रहे हैं, गलत चीज़ों के साथ पड़े हुए हैं, ये चीज़ें हमको पतन की तरफ लेके जाएंगी ही जाएंगी। पढ़ाई के समय, एजुकेशन के समय मालूम पड़ा पंचम स्थान हमारी एजुकेशन का भी है, हम किसी प्रकार के रिलेशनशिप्स में पड़े हुए हैं जी, ब्रेक हो रही है एजुकेशन में, हम उन्हीं चक्करों में पड़ के रह गए, हमारा माइंड ही नहीं लग रहा, सेटल ही नहीं हो रहा, फोकस ही नहीं कर पा रहे हैं, हमको हमारे जीवन में पता ही नहीं है क्या सही है क्या गलत है, क्या डिसीजन ले रहे हैं, एक एब्सेंट माइंडेडनेस है, पढ़ाई लिखाई सब चौपट हो गई। ये यहाँ पे देखिए हो सकता है। आपको बहुत इंपॉर्टेंट है अपने भोगों के ऊपर ध्यान देना। आपके लिए ज्ञान इंपॉर्टेंट है या भोग इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को ध्यान रखना यहाँ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। किसी भी प्रकार का देखिए आपके द्वारा किया गया कोई ऐसा काम, कोई गलत काम जिसको कहा जाता है ना कि हमने एकदम से अचानक से कोई डिसीजन ले लिया किसी चीज़ के बारे में जो कि अच्छा नहीं है, चाहे वो पैसे से संबंधित हो, चाहे रिलेशनशिप से संबंधित हो, चाहे कुछ ऐसे फैक्टर से संबंधित हो जो कल को लॉन्ग रन में हमारे लिए हमारा पतन का कारण बन जाएंगे। चाहे वो एक छोटी सी बात एजुकेशन को ही लेके हो, हमने उस पथ पे बढ़, बढ़ चले जिस पथ पे हमको नहीं बढ़ना, और बाद में वो हमारे लिए बहुत बड़ा हैवॉक क्रिएट कर दिया। हम लोगों के ऊपर इतना विश्वास कर बैठे जो कि हमको बड़े भारी से भारी लॉस प्रदान कर गए। आपका साथ कौन देगा? आपका साथ देगा धर्म, पिता, ज्ञान, शुचिता, शुद्धता, ये सारी चीज़ें आपका साथ देंगी, आपका भाग्य आपका साथ देगा, ये बात याद रखिए। डिज़ायर्स आपको नीचे घसीटेंगी हमेशा, एक के बाद एक डिज़ायर्स नहीं होनी चाहिए ना। Twelfth House का लॉर्ड फिफ्थ में बैठा हुआ है तो सीधे उसकी दृष्टि इलेवेंथ पे होगी। अब इलेवेंथ का मतलब ये हो गया कि कभी बड़े भाई से प्रॉब्लम हो सकती है, कभी हमें स्वयं की डिज़ायर्स पूरी नहीं हुई, कभी हमारी डिज़ायर्स इतनी ज़्यादा हैं कि हम उसी के बोझ के नीचे हमेशा चले जा रहे हैं, पड़े जा रहे हैं। हमको अपनी भाषा को अच्छा रखना है, अपनी स्पीच को अच्छा रखना है, अपने भोजन को अच्छा रखना है, क्योंकि Twelfth House का लॉर्ड फिफ्थ में बैठा हुआ पेट से संबंधित रोग दे सकता है और पेट के रोग मुख से शुरू होते हैं, Second House से। खाए पिएंगे तो बहुत ज़्यादा डायबिटीज़ हो सकती है, ये याद रखिए। लिवर की प्रॉब्लम, डायबिटीज़, ये सारी एक अलग बातें हैं, वहाँ से रिलेटेड वो इश्यूज भी देता है। हेल्थ का लॉर्ड जहाँ जहाँ बैठेगा उस घर से रिलेटेड हेल्थ इश्यूज भी दे सकता है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। Twelfth House का लॉर्ड जब सिक्स्थ में बैठा हो तो प्रभु को मिलना कैसे हो सकता है, प्रभु से हम कैसे मिल सकते हैं, कैसे हम स्वतंत्र हो सकते हैं, कैसे हम फ्रीडम पा सकते हैं, कैसे हम मोक्ष की तरफ जा सकते हैं। देखिए ये बताता है अब के Twelfth House का लॉर्ड सिक्स में बैठा हो तो उसमें शास्त्रों में लिखा है, हमारे एस्ट्रोलॉजी बुक्स में लिखा है कि ये विपरीत राजयोग है। बिल्कुल है। किस तरीके से बनता है देखिए, वो बताता है कि रास्ता क्या है। रास्ता है हार्ड वर्क, लेबर, ऑर्गेनाइज्ड होके चलना, स्ट्रक्चर्ड होके चलना, रूटीन होके चलना, अपने जीवन में प्रेसिजन, डिटेलिंग, सेवा भाव, सर्विस भाव रखना जीवन में, जीवन में नित्य अपने आप को कार्य में लगाए रखना अपने आप को। ये नहीं है कि आनंद ले रहे हैं, सुख ले रहे हैं, नहीं, आपको रूटीन जरूरी है, स्ट्रक्चर जरूरी है, हर प्रकार की मेहनत जरूरी है, सर्विस एक एटीट्यूड, एक सेवा भाव, लोगों की मदद करना, लोगों की सेवा करने का एटीट्यूड होना यहाँ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। डिटेल से चीज़ों को देखना, उन चीज़ों के बारे में ज्ञान रखना, आपका इंट्यूशन, आपका इंटेलेक्ट कहाँ सबसे ज़्यादा काम करेगा Sixth House के मैटर्स में, चाहे वो लॉ से रिलेटेड हो, चाहे वो हीलिंग से रिलेटेड हो, चाहे वो सर्विस से रिलेटेड हो, चाहे वो परेशानियों से निपटने से रिलेटेड हो, कंपटीटिवनेस में आप कितने कंपटीटिव हैं, आपके सामने परेशानी आ रही है, प्रॉब्लम आ रही है, आप उसको फाइट करने के लिए डटे हुए हैं और आप उसको सही तरीके से, मेहनत से, ज्ञान से, समझदारी से उसको पार पा रहे हैं, ना कि लड़ाई झगड़े से। Twelfth House का लॉर्ड सिक्स में बैठा ये विपरीत राजयोग जो कहा जाता है वो तब बन के आता है जब हम उन घरों से रिलेटेड अच्छे पॉइंट्स ग्रहण करें। अदरवाइज 12th House का लॉर्ड सिक्स्थ में बैठा है, हजारों ऐसे लोग हैं जो लड़ाई झगड़े, लॉ केसेस, बीमारी, डेट, इनमें फंसे हुए हैं आज भी। ये बात को याद रखिए। तो 12th House का लॉर्ड सिक्स्थ में तभी आपको मुक्त करेगा, तभी आपको फ्रीडम प्रदान करेगा जब आपके पास डायरेक्शन होगा, जब आपके पास मेहनत होगी, जब आपके पास कर्मठता होगी, आप सर्विस एटीट्यूड रखेंगे, खान पीन में आप संयमित हैं, आप हाइजीन में बहुत अच्छे हैं, साफ सफाई में बहुत अच्छे हैं, क्लीनलीनेस में आप, इन्हीं चीज़ों में आपको आपका माइंड भी काम करेगा ना, वहीं पे आपके ट्रेट्स हैं, हिडन टैलेंट हैं, परेशानियों से निपटना, कोई डॉक्टर, कोई लॉ, कोई आर्मी, कोई पुलिस, ये सारे लोग क्या करते हैं भाई, ये सब परेशानियों से निपटते हैं ना। किसी भी प्रकार के टेक्निकल सब्जेक्ट्स पढ़ना जो कि किसी प्रकार की चीज़ों को दूर करते हैं, कठिनाई जिनको कहा जाए ना, इंजीनियर्स ऐसे होते हैं जो परेशानी को दूर करते हैं जो उनके विभाग में आ रही होती हैं। ये आपके अंदर की एडवांटेज है, इसको यूज़ करिए। यहीं पे आपके हिडन टैलेंट है। आपको अपनी एक्सरसाइज, हेल्थ, मैं इस चीज़ में बड़ा अच्छा हूँ, न्यूट्रिशन में अच्छा हूँ, मुझसे आप सलाह ले लीजिए। आप सलाह दे रहे हैं लोगों को इन चीज़ों के बारे में, स्वयं उन लाइन पे चल रहे हैं, आपके लिए यही विपरीत राजयोग है, यही आपका फ्रीडम है, यही आपका मोक्ष है, यही आपकी मुक्ति है। ये बताता है कि हर प्रकार के द्वंद्वों से, परेशानी से, कठिनाई से, बीमारी से, डेट से निपटने में आप पूर्ण रूप से सक्षम हैं। यही फ्रीडम है। 12th House का लॉर्ड जब सिक्स्थ में बैठेगा, यहाँ पे एक्सपेंडिचर क्या करना है, यहाँ 12th House का लॉर्ड को कहा जाता है कि भाई ये खर्चा है, ये लॉस है, ये एक्सपेंडिचर है। 12th House का लॉर्ड जब सिक्स्थ में बैठेगा तो या तो देखिए बीमारी, परेशानी, कष्ट, रोग, ऋण, झंझट, लड़ाई झगड़ा, इनमें पैसा खर्चा करा रहा है, या आपकी मेहनत खर्चा करवा रहा है ना। वो लेबर, Sixth House रिलेटेड है लेबर से भी, मेहनत से भी, मजदूर से भी, जी तोड़ मेहनत कर रहे हैं जी, 18 घंटे मेहनत करते हैं बिना हम आंख उठाए हुए, बिना सर उठाए हुए। जब हम अपनी लेबर को एक्सपेंडिचर में डाल रहे हैं तो जो उसका आउटपुट निकलेगा वो क्या निकलेगा? वो आउटपुट उसका निकलेगा धन, सफलता, पोजीशन, प्रमोशन, ऊंचाई, पैसा, सब कुछ यहाँ पे मिलेगा। अगर हम 12th House के लॉर्ड को सिक्स्थ में, यही विपरीत राजयोग होता है, इसी को कहा जाता है ना कि हम उस चीज को नहीं देखते। ये थोड़ी है कि 12th House का लॉर्ड सिक्स्थ में बैठ गया, अब हम बैठे हुए हैं, किसी दिन एकदम से अचानक से हम साइंटिस्ट बन जाएंगे, किसी दिन हम अचानक से इंजीनियर बन जाएंगे या डॉक्टर बन जाएंगे, ऐसे घर में ऐसे शांति से बैठे बन जाएंगे, बस ऐसा नहीं होता है विपरीत। वो बताता है विपरीत परिस्थितियों को से निपट के अपने आप को कहाँ पे झोंकिए, वो ये बता रहा है ना। Twelfth House का लॉर्ड, Twelfth House के लॉर्ड कहते हैं वो सेक्लूजन है, वो लॉसेज है, वो एक्सपेंडिचर है, वो बंधन है, सारी चीज़ें हैं। अब वो Sixth House में चला जाएगा तो वो क्या कह रहा है, लॉसेज करिए, एक्सपेंडिचर करिए, अपने हिडन टैलेंट्स को बाहर निकालिए। किन चीज़ों में? छठी चीज़ों में ना। छठे स्थान की चीज़ें क्या है? यही सब है जो मैंने बताई। किसी भी प्रकार के काम, क्रोध, मोह, लोभ, मत्सर, ईर्ष्या, इन सारी चीज़ों से दूर रहिए। ये सारी चीज़ें आपको Sixth House से रिलेटेड जीवन में कई प्रकार के फिर अभिशाप शो करेंगी। मैरिज से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, आपके सुख की हानि हो सकती है। यहाँ पे इस बात को अवश्य याद रखिए कि आपको ये सारी चीज़ों से, इन षड रिपुओं से ऊपर उठ के रहना है, क्योंकि अगर इनमें पड़े रहेंगे तो फिर तो आप समझ ही सकते हैं हमारी उनसे ईर्ष्या हो रही है, हमारा उनसे क्रोध बहुत बड़ा हुआ है आजकल, और फिर सारी सत्यानाशी, उन सारी चीज़ों को त्याग दीजिए, उसी से मुक्ति आपको पाना है। वही साधन है। एक साधन है सेवा, दूसरा साधन है इन सारी चीज़ों को त्याग देना। कोई हमको उल्टा सीधा कहे कि चला जा रहा है, भैया वो चिपक नहीं रहा, वो कुछ हमारे अपने कर्म हैं, वो आया उनको एग्जॉस्ट करके चला गया। उनका जबरदस्ती ने ये नहीं है कि आप उनके प्रति उत्तर देंगे, अगर मैंने उसको जवाब नहीं दिया तब मैं राजा नहीं बन पाऊंगा, तब मैं अपनी ताकत कैसे दिखा पाऊंगा। अरे उन्हीं सारी चीजों में पड़ के अपने जीवन का, अपने मनस का सत्यानाश कर लेता है आदमी। उन चीजों से दूर रहिए, उन सारी चीजों से ऊपर उठिए, आपके अपने अंदर की हिडन टैलेंट को देखिए, टेक्निकलिटी को देखिए, क्विक हैं, फास्ट हैं, बड़ी एजिलिटी है आपके अंदर। ऐसा सोच थी। Twelfth House क्या होता है? क्रिएटिविटी का। Twelfth House होता है ऐसी चीजों का जो कि हम जिनके बारे में सोच नहीं सकते, इतनी पावर, इतनी स्ट्रेंथ उसके अंदर होती है। और जब वो सिक्स्थ में बढ़ जाएगा, हम ग्रेट हीलर्स हो सकते हैं। हमारे अंदर इतनी ज़्यादा एजिलिटी, एबिलिटी, फास्टनेस, स्विफ्टनेस, कोई आर्मी में है, कोई उसके अंदर बड़ी ज़्यादा तगड़ा उसके पास एक जिसको कहा जाता है ना एक मार्शल आर्ट है, ये है वो है, भाई क्योंकि वो क्विक है, वो जानता है इस छठे स्थान को, बहुत कानून के दांव पेचों को जान रहा है, प्रॉब्लम्स को जान रहा है, बहुत बहुत प्रिसाइज है, बहुत डिटेल्ड है, चीज़ों को बड़ी गहराई से आंकता है। उसके अंदर ये हिडन टैलेंट है और उसको बड़ा ही क्रिएटिव वे में पेश करता है। इसको यूं कहा जाए क्योंकि उसको साथ भी मिलता है, वो सधा हुआ है, उसका माइंड सेट है। आप यूं कह सकते हैं उसने अपने अंदर के उन पक्ष को, उस पक्ष को रोका हुआ है जो कि उसको डिटेलिंग में जाने से रोकते हैं। हम जैसे इसका क्या अर्थ है, हम पढ़ रहे हैं, कोई बहुत गूढ़ किताब है, बहुत कठिन है भैया, इस किताब को कौन पढ़े, अरे वो वाली पिक्चर हम सोच रहे हैं, वो वाला हमको फलाने ने ये कह दिया था। अब जो सधा हुआ होगा व्यक्ति, जब 12th House का लॉर्ड सिक्स्थ में बैठा है, उसके सामने वो किताब है जो उसको पढ़नी है, उसके अलावा उसको कोई नजर नहीं आएगा, ना कोई क्रोध, ना कोई प्रेम, ना कोई सोच, कहीं नहीं जा रहा। वो बाहर से बंद हो गया, बस एक कमरे में जैसे आदमी को बंद करके बैठा दो ना, अंधेरा कर दो, फिर वो क्या सोचेगा, क्या देखेगा, कुछ नहीं है उसके पास। तब तब वो अपने आप के ऊपर चिंतन और मनन करना शुरू कर देता है। तो जो अच्छा एस्पेक्ट है इसका वो ये है, वो बहुत डिटेलिंग में जाके चीज़ों को समझेगा, देखेगा और अपने लिए राजा जैसी पदवी प्राप्त कर लेगा। लड़ना पड़ेगा यहाँ पे, देखिए भाई, फाइट यहाँ डालनी पड़ेगी, एफर्ट डालनी पड़ेगी। अगर आप अपने आप को मुक्त करना चाहते हैं, फ्रीडम चाहते हैं, संतोष चाहता, चाहते हैं मटीरियली भी, तो आपको यहाँ पे कंटिन्यूसली एफर्ट डालने पड़ेंगे, फालतू की चीज़ों से दूर रहना पड़ेगा। क्योंकि देखिए 12th House कई प्रकार के हमारे बेड प्लेजर्स का भी कहा जाता है, आनंद का भी कहा जाता है, सुख का भी कहा जाता है। वो सारी चीज़ें जब Sixth House में आके मिलेंगी तो हमको उनसे मिलवाएंगी। मालूम पड़ा हमारी कोई, जी मैं तो 12th House का लॉर्ड सिक्स्थ में बैठा है मान लीजिए, मैं तो शराब पीता हूँ बस, मुझे और कोई वो नहीं है। अब Sixth House में बैठा है, वो किससे मिलवा देगा आपको अगर ऐसी बात है तो? बीमारी से, पैसा खर्चा उसमें करवाएगा, आपकी हेल्थ डाउन करवा देगा, सत्यानाशी करवा देगा यहाँ पे वो अंततः। तो 12th House का लॉर्ड जब सिक्स्थ में बैठा हो, कृपा करके उन आनंद को, उन चीजों को, उन सोचों को अपने से पृथक रखिए जो कल के लिए छठे स्थान की चीजों से आपको नहीं तो साक्षात्कार करवाए, लड़ाई से, झगड़े से, क्रोध से, लॉ से, बीमारी से, इन चीजों से। या आपके मैं कोई आपके पास धरातल नहीं है, कोई आपके पास फाउंडेशन नहीं है, कोई आपके पास एबिलिटी नहीं है, और आप लगे एक एम्पायर बिल्ड करने के लिए और लाखों करोड़ों के ऋण के नीचे चले आए यहाँ पे, आपकी अपनी एक सोच की वजह से आप यूं, यूं आप कह लीजिए किसी भी प्रकार की बुरी प्रकार की आदतें, इंटॉक्सिकेशंस, किसी भी प्रकार का एब्सेंट माइंडेडनेस, किसी भी प्रकार का आराम से जीवन जीने की इच्छा, सब कुछ यहाँ पे खराब कर देगी। 12th House का लॉर्ड कोई विपरीत राजयोग नहीं देगा, उल्टा आपको पतन की तरफ लेके जाएगा। और ये याद रखिए, वो कहता है विपरीत राजयोग तभी जब सेल्फ एफर्ट डालोगे, जब मेहनत करोगे, जितने भी अपने अंदर की इच्छाएं हैं उनको, ड्रीम्स को पूरा करने के लिए मेहनत करो, सेवा करो। गोल ही जब ये बना लोगे डिजायर कि मैं किस प्रकार से लोगों के काम आ सकूं, लोगों की सेवा कर सकूं, लोगों का साथ दे पाऊं, ये आपके लिए और, और फिर उससे जुड़ू नहीं, मैं उससे अटैच ना हो जाऊँ। यहाँ पे ये भी बताता है कि अब लगे चक्की में पीसने अपने आप को 24 घंटा लगे हुए हैं, और अंततः फिर लास्ट में ये कह रहे हैं 70 साल की उम्र में जीवन भर भाई हम तो लगे रहे, शांति नहीं मिली। अरे तो जितना करना है उतना करने के बाद साधन अपना दूसरा रास्ता देखिए, दूसरी सेवा में जाइए किसी प्रकार की। जब अपने आप को मुक्त कर लें, परिवार को मुक्त कर लें, तो एक चीज बनाइए वहां पे कि फिर हम आगे अपना और किसी तरीके की सेवा में जाए ना, फिर तो हजारों प्रकार की सेवाएं आपका इंतजार कर रही हैं। सिर्फ अपनी सेवा करवा ली, पैसा कमा के या परिवार की सेवा के लिए धन इकट्ठा कर लिया, क्योंकि यहाँ छठा स्थान तो देखिए अर्थ त्रिकोण में आता है, तो धन का तो यहाँ पे सेवा करवा ली आपने अपनी मेहनत से, सबको दे भी दिया। अब और चीज़ों की भी तरफ तो ध्यान दीजिए। शांति अगर आपके जीवन का लक्ष्य है या सूत्र है, तब आपकी लाइफ बड़े अच्छे से चलेगी, पीसनेस से चलेगी। काम में आप अपने पूरा बाहुबल दिखाइए, लेकिन जीवन का सोर्स रखिए शांति। लेजी मत होइए, कर्मठ रहिए, हर प्रकार से अपने कामों को करते रहिए। जो कंपटीशन आए, जो परेशानियां आए, उनसे लड़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, कंटिन्यूअस अपना एफर्ट डालते रहिए। किसी भी प्रकार का हाईएस्ट फॉर्म ऑफ योगी यहाँ पे होता है। एक योगी होता है ध्यान भजन पूजा पाठ कर रहा है, वो योगी है। एक होता है यहाँ पे वो कर्मठ और कर्म योगी कि इस संसार में रह के द्वंद्वों को झेल के और वो सही है, जिसको कहा जाए ना भाई कोई भी परेशानी आ गई लेकिन इस व्यक्ति ने गलत का साथ कभी नहीं दिया, इसने गलत कभी कुछ नहीं किया। ये होता है 12th House का लॉर्ड सिक्स्थ में बैठे हुए विपरीत परिस्थितियों में अगले आदमी ने अपने आप को ऐसे तटस्थ रखा है, हिला नहीं है। यही फ्रीडम है, यही मुक्ति है, यही प्रभु का साथ है। किसी भी प्रकार के कोई ग्रज, कोई लड़ाई, कोई आपाधापी, ये सब ना रखिए, इन सब सबको छोड़िए, ये आपका मतलब नहीं है। जब 12th House का लॉर्ड सिक्स्थ में बैठा होता है, किसी भी प्रकार के ऐसे कार्य जो कि आपको पतन के रास्ते की तरफ ले जाएं, कृपा करके उनसे दूर रहिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। भाग्य आपका तभी साथ देगा जब आप कर्म योगी होंगे, इस बात को याद रखिएगा। करियर में, नाम में, पोजीशन में, अपने आप को धर्म में, आप अब एक यूं कह सकते हैं आप प्रथम पोजीशन में उस पे आ सकते हैं। ग्रेट करियर, 12th House का लॉर्ड सिक्स्थ में बैठ के आपके अंदर वो ताकत, वो शक्ति देता है कि एम्पायर बिल्ड कर सकते हैं आप। यहाँ पे करियर से रिलेटेड, प्रोफेशन से रिलेटेड बहुत ज़्यादा आपको नाम हो सकता है। और जैसे मैंने कहा, किसी भी प्रकार की इंटॉक्सिकेशन, ड्रीम स्टेट में रहना, बस सिर्फ खोए हुए रहना, काम ना करो तो भी चल जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। आपको ये बात याद रखनी है, अपनी विल पावर, अपनी डिटर्मिनेशन, अपनी करेज कई बार आपके जीवन में टूटेगी, आपको उसको स्ट्रांग करके रखना है लाइफ में। तभी 12th House का लॉर्ड जब सिक्स्थ में बैठा हो, हर प्रकार से आपको मुक्ति प्रदान करेगा, साधन प्रदान करेगा, शांति प्रदान करेगा, आनंद प्रदान करेगा, आपका सुख सेवा में है, इस बात को याद रखिएगा। 12th House का लॉर्ड जब सेवेंथ में बैठा होता है तो इसका अर्थ ये है कि हमारे जीवन में फ्रीडम, मोक्ष, स्पिरिचुअलिटी या प्रभु के पाने का जो रास्ता है वो Seventh House से होके निकलता है। इसका मतलब है जीवन में हमको पार्टनरशिप्स पे ध्यान देना पड़ेगा, रिलेशनशिप में ध्यान देना पड़ेगा, मैरिज पे ध्यान देना पड़ेगा, कोऑर्डिनेशन पे ध्यान देना पड़ेगा। हमारा बाहर की दुनिया के प्रति किस प्रकार का व्यक्तित्व है, हमको इस पे बहुत ज़्यादा गौर करना पड़ेगा अपने जीवन में। ऐसे व्यक्ति के लिए मैरिज बहुत इम्पोर्टेंट होती है। जीवन में मैरिज ऐसे व्यक्ति के काफ़ी इम्तिहान लेती है, टेस्ट लेती है। कई बार मैरिज नहीं भी होती है, लेट होती है। मैरिज में कई बार प्रॉब्लम्स होती हैं। कई दफ़ा यहाँ पे बैठा हुआ 12th House का लॉर्ड व्यक्ति को काफ़ी आइसोलेटेड बनाता है, स्पिरिचुअल होता है, उसके अंदर एक शाइनेस होती है, उसके अंदर एक झिझक होती है। कई मामलों में वो अपने आप को सही तरीके से प्रेजेंट नहीं कर पाता है बाहर की दुनिया में लोगों के साथ, रिलेशनशिप्स में। तो कई बार वो विवाह से स्वयं ही पृथक हो जाता है, शायद वो उसका रास्ता नहीं होता है। तो 12th House का लॉर्ड जब सेवेंथ में बैठता है तो जीवन में, जैसे मैंने आपको बताया कि विवाह इन सारी चीज़ों में एडजस्टमेंट, यहाँ पे शेयरिंग, यहाँ पे देना, यहाँ पे जिसको कहते हैं ना कि भाई हम क्या दे सकते हैं, हम किस प्रकार से एडजस्ट कर सकते हैं, हम किस प्रकार से सेक्रीफाइस कर सकते हैं अपनी रिलेशनशिप्स को चलाने में, मैरिज को चलाने में। बाहर की दुनिया के लिए हमारा कंडक्ट बहुत अच्छा होना चाहिए, हमारा धर्मा बहुत अच्छा होना चाहिए। 12th House से अगर आप गिनेंगे तो Seventh House आता है एट्थ। इसका मतलब क्या होता है? जो हमारे फ्रीडम है, जो हमारी मुक्ति है, जो हमारा इंडिपेंडेंस है, उसकी मृत्यु शो करता है ये Seventh House. इसका क्या अर्थ होता है? इसका अर्थ होता है कि व्यक्ति कई बार बहुत ज़्यादा मटीरियलिस्टिक नेचर का हो जाता है, सदैव वो काम की चक्की में पिस जाता है। यहाँ पे फिर से वो कई प्रकार के आनंद, भोग, मैरिज, इन सारी चीज़ों में व्यवस्थित हो जाता है अपने जीवन में। तो यहाँ पे पॉइंट सीखने वाला क्या है कि आप जीवन में, विवाह में, पार्टनरशिप में, बिजनेस में रहिए, लेकिन यहाँ पे वही वाला पॉइंट है, दुनिया में रह के भी आप दुनिया से पृथक या अलग रहिए। आपके लिए ये बहुत एक इम्पॉर्टेंट सूत्र है। किसी भी प्रकार का कोई भी ऐसा काम जो कि आपके नाम को खराब करे बाहर के लोगों के साथ, बाहर की दुनिया के साथ, वो उचित नहीं है। किसी भी प्रकार की क्रिएटिविटी, किसी भी प्रकार के ऐसे आइडियाज़ जो आपको बिजनेस से रिलेटेड, फॉरेन से रिलेटेड, किसी भी प्रकार के कोऑर्डिनेशन रिलेटेड वर्क से रिलेटेड मदद करें, ऐसे व्यक्ति के पास बहुत अच्छे होते हैं। जीवन में वो एक उसके स्थायित्व होता है, बैलेंस जीवन में वो चाहता है, लॉफुल होना चाहिए उसको। Seventh House में जब Twelfth House का लॉर्ड बैठा होता है तो जीवन में कई बार इस प्रकार का संदर्भ भी आपके सामने आएगा कि ये व्यक्ति जो है जीवन में कितना ज़्यादा सत्य की ओर है। जीवन में जो सही है वो सही और जो गलत है वो गलत। क्या इस वाली बात को लाइफ में इम्पोर्टेंस देता है? इस प्रकार के हमारे सामने टेस्ट होंगे। हमारे अंदर की इंटरनल फ्रस्ट्रेशंस जागती हैं कई रिलेशनशिप्स को लेके, कई काम को लेके, कई फ्रस्ट्रेशंस जागती हैं और वो भी हमको हैंडल करनी होती हैं। यहाँ पे व्यक्ति को बहुत सचरित्र होना पड़ता है, क्योंकि देखिए 12th House भी कई प्रकार के हिडन प्लेजर्स का है, Seventh House भी देखिए भोगों का है। तो यहाँ आदमी के पास हर प्रकार के लाभ, हर प्रकार के भोग और आनंद तो प्राप्त होंगे, लेकिन यहाँ पे सीखने लायक बात क्या है कि हर एक बड़े अनुचित मात्रा में होने चाहिए, एक बहुत बैलेंस्ड मात्रा में होने चाहिए। डिज़ायर्स भी जो हैं, हमारी जो इच्छाएं भी हैं, वो बैलेंस्ड होनी चाहिए। हमको कई बार सैक्रिफाइस करना पड़ता है, हमको कई बार अनकंडीशनल लव प्रदान करना पड़ता है, हमको कई बार पे बैक भी करना पड़ता है इस दुनिया में। शायद शादी के थ्रू हमको पे बैक करना पड़ता है, कहीं पार्टनरशिप्स के थ्रू, कहीं बिजनेसेस के थ्रू, कहीं हम लोग यात्राएं करेंगे, वहाँ पे हमको कई तरीके से अपने डेट उतारने पड़ते हैं, क्योंकि बारहवां स्थान का स्वामी जो है अपने साथ एक डेट भी लेके चलता है, एक पूर्व जिसको कहा जाता है ना, ऋण भी लेके चलता है। अब वो Seventh House में होगा तो उससे रिलेटेड हमको ऋण भी देखिए उतारने पड़ते हैं, हमको बहुत करेक्ट रहना पड़ता है। यहाँ यहाँ पे हमको तपस्वी रहना पड़ता है, यहाँ पे हमको योगी रहना पड़ता है, डिटैच्ड रहना पड़ता है, बहुत रिस्पॉन्सिबल, बहुत स्टेबल रहना पड़ता है। यहाँ पे हमको आप यूँ कह लीजिए मिलता सब कुछ है, ऐसा नहीं है। यहाँ पे हमको वेल्थ भी प्राप्त होती है, यहाँ हमारे अंदर सेल्फ डिटर्मिनेशन भी होती है, विल पावर भी होती है। Twelfth House का लॉर्ड जब सेवेंथ में बैठता है, हम बहुत क्रिएटिव होते हैं, बहुत प्रेजेंटेबल होते हैं। वी know, हम लोगों को पता होता है कि बाहर की दुनिया के साथ किस प्रकार से इंटरैक्ट करना है, किस प्रकार के उनके साथ व्यवहार करना है, उसके उसके लिए बहुत अच्छी समझ होती है यहाँ पे। लेकिन हमको यहाँ पे बिल्कुल स्टबर्ननेस नहीं दिखानी होती है। कई बार यहाँ पे हम लोग वो ये सोचना चाहिए कि कई बार हम यहाँ पे स्टबर्न ना हो, हम यहाँ फ्री छोड़ें। जो हमारे पास आता है, जो हमको प्राप्त होता है, जिन लोगों के साथ हम इंटरैक्ट होते हैं, तो उनके पास जो हमारी छवि जाए वो एक कर्म योगी की जाए और साथ में एक ऐसे व्यक्ति की भी जाए कि जो कि धर्म से भी रिलेटेड है। तो दोनों ही पक्ष को हमको लेके यहाँ चलना है। ऐसा व्यक्ति में जो इमेज बाहर जानी चाहिए वो जस्ट जानी चाहिए कि हाँ ये व्यक्ति जस्ट है, ऐसा नहीं है कि ये अपने सेल्फ सेंटर्ड है, भोगों के प्रति पड़ा हुआ है, इसको जीवन में सिर्फ आनंद चाहिए, सिर्फ सुख चाहिए, सिर्फ घूमना फिरना चाहिए, सिर्फ ये अपने इंटरेस्ट देखता है, इसके लिए मटीरियलिज्म सबसे ज़्यादा है। क्योंकि देखिए फिर ये सर्किल है, ये ऐसी आपकी इमेज भी बनाएगा और फिर हमको कई बार गलत चीज़ों के लिए प्रेरित भी करेगा। और वो गलत चीज़ें देखिए कई बार कई ऐसे बिजनेसेस हैं जो कि हमारा लॉस करा सकते हैं, कई प्रकार के ऐसे इंटॉक्सिकेशन, एक ऐसी आदतें हैं जो हमारा लॉस करा सकती हैं। जीवन में हमको कई बार रिलेशनशिप्स में, पार्टनरशिप्स में, बिजनेस में, हमारे अपने जीवन की यात्रा में कई बार हमको बड़े आइसोलेशंस उठाने पड़ेंगे, कई बार हमको बड़े सेक्लूजन्स उठाने पड़ेंगे। सबके होते हुए भी हम कई बार अपने आप को अकेला फील करेंगे। हमको जीवन में कई बार अपने शत्रुओं से भी निपटना पड़ेगा। वो शत्रु हमारे अपने अंदर मन के भी हो सकते हैं, लेथार्जी भी हो सकती है, वीकनेसेस भी हो सकती हैं, हमारे अंदर की कुछ हिडन हैबिट्स भी हो सकती हैं जो कि अगर हमने नहीं संभाली तो वो पब्लिक में, जीवन में, हमारे काम में, हमारे रिलेशनशिप्स में, हमारी मैरिजेस में आके हमको परेशान कर सकती हैं। Twelfth House का लॉर्ड सेवेंथ में बैठा होता है, ये बताता है कि हम सबके साथ प्रेम करें, सबके साथ स्नेह करें, सबके साथ सामंजस्य चलें, सबके साथ हमारा रिलेशनशिप अच्छा होना चाहिए। लेकिन यहाँ बात सेक्सुअल की नहीं आ रही है कि हमारे बीच में कहीं हम हमेशा वो सेक्सुअल थॉट्स की तरफ जाएं। ये जो एसोसिएशंस हैं, जो हमारा थिंकिंग है, जो हमारी सोच है, वो प्योर होनी चाहिए। वो ऐसी होनी चाहिए कि जिससे कि हम अपने आप को ऊपर उठा सकें। हमारे विचार अच्छे होने चाहिए। हम क्या सेक्रीफाइस कर सकते हैं दुनिया के लिए, समाज के लिए, क्या चीज़ें छोड़ सकते हैं, हम क्या चीज़ें बड़े आसानी से लोगों को दे देते हैं, हम क्या चीज़ों में बड़े शेयरिंग हैं, बड़े गिविंग हैं। हमको कई बार ऐसा आएगा समय जब 12th House का लॉर्ड सेवेंथ में बैठा होगा, हमको एक अल्टीमेट अपना कैरेक्टर जीवन में बना के रखना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि 12th House का लॉर्ड बहुत पावरफुल होता है। इसके अंदर कई प्रकार के बैड चीज़ें भी होती हैं और बहुत गुडनेस भी होती है। ये हमको एलिवेट भी कर सकता है और गिरा भी सकता है। तो हमको ये देखना पड़ेगा कि हमको किस लेवल पे ऊपर उठना है या नीचे गिरना है। और वो हमारी आदतें हो सकती हैं, विचार हो सकती है, हमारी प्रेजेंटेबिलिटी हो सकती है, हमारी इच्छाएं हो सकती हैं जो कि हमको परेशान करें, तंग करें, या हम एक बहुत स्टेबल, एक बहुत बैलेंस्ड, एक बहुत पीसफुल व्यक्ति हों। हम अपने इंटेलेक्ट को सही जगह यूज़ करें, काम करने में, बिजनेस बनाने में, बाहर प्रेजेंटेबल होने में। तो ये सारी चीज़ें हमको फ़ायदा देंगी। अननेसेसरली बहुत ज़्यादा भोग, बहुत ज़्यादा डिज़ायर्स हमको तंग करेंगी और हमको कई प्रकार के लॉसेस भी देंगी। कई प्रकार के बिजनेस डिसीजंस, कई प्रकार के लोगों के साथ भेंट आपकी सिर्फ आदान प्रदान करने के लिए होगी या ऋण उतारने के लिए होगी ना भाई। कई हमारे डिसीजंस ऐसे होंगे फलाने आदमी हमारे जीवन में आए, हमको ये लॉस करके चलेगा, या हमने वो रॉन्ग डिसीजंस ले लिए, या हमारा किसी व्यक्ति के प्रति व्यवहार अच्छा नहीं था, सोच अच्छी नहीं थी, या हम उनके बारे में गलत सोच रहे थे, तब ये सारी चीज़ें हमारे जीवन में आएंगी। ये 12th House का लॉर्ड जब सेवेंथ में बैठता है तो इस प्र-, इस प्रकार से वो शो करता है। हमको हमारे फादर से, हमारे भाग्य से, हमारी, अ, लर्निंग से, एजुकेशन से, विजडम से, भाग्य से कई बार हमको प्रॉब्लम हो सकती है। हमारे करियर रिलेटेड इश्यूज देखिए जीवन में हो सकते हैं। हमको जीवन में वेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं होती है, हमको वेल्थ अच्छी प्राप्त होती है, हमारी डिज़ायर्स पूरी होती हैं, हमारे कनेक्शंस अच्छे होते हैं, हमारे बड़े भाई वगैरह हमारी मदद करते हैं, वो सपोर्ट करते हैं हमको, हमारे फ्रेंड्स कहीं सपोर्ट करते हैं जो बाहर के हमारे फ्रेंड्स होते हैं वो हमें कई बार यहाँ पे सपोर्ट करते हैं। यहाँ पे हमें स्वयं का कैरेक्टर अच्छा रखना बहुत ज़रूरी है। हमारी बुद्धि कैसी है, हमारा विवेक कैसा है, हमारे लगन का लॉर्ड कैसा बैठा हुआ है, तब हम इस ट्वेल्थ के लॉर्ड को जो सेवेंथ में बैठा है उसको सही तरीके से इंटरप्रेट कर पाएंगे। या तो ये बहुत ही भोग, काम और विलासता या वासना की तरफ चला जाएगा, और ये या तो जीवन में देना सीखेगा। लगन का लॉर्ड हमारा बुद्धि, विवेक, ज्ञान, धर्म, इन चीज़ों से रिलेटेड है। अगर वो पत्रिका में अच्छा है, हमारा कैरेक्टर अच्छा है, तब आपको हर प्रकार का यहाँ लाभ मिलेगा। आप जो भी काम करेंगे यहाँ पे, आपको यहाँ पे वृद्धि देखिए प्रदान करता है वो। और यही Twelfth House का लॉर्ड जब सेवेंथ में बैठा होता है तो घर, परिवार, प्रॉपर्टी, माताजी, इनसे रिलेटेड भी जीवन में कई बार हमको स्ट्रगल्स होती हैं या हमको मेहनत करनी पड़ जाती है। Twelfth House का लॉर्ड जब एट्थ में बैठा होता है, देखिए ये वाली जो कंडीशन है इसको विपरीत राजयोग कहा जाता है कि Twelfth House का लॉर्ड जब एट्थ में बैठा होता है। इसका मतलब क्या है? यहाँ पे हम प्रभु को स्वतंत्रता या फ्रीडम या मोक्ष, अपने आप को शांति सुख की तरफ कैसे ले जा सकते हैं। देखिए Twelfth House का जब लॉर्ड एट्थ में बैठा है तो वो ये बताता है कि देखिए कई बार ट्रांसफॉर्मेशंस जीवन में आएंगी, कई बार हमको बदलना पड़ेगा, कई बार हमारे जीवन में अप एंड डाउन्स आएंगे। उस समय हमको स्थिर रहना, हमको ज्ञान लेना, डीपनेस में जाना, रिसर्चर बनना, साइकोलॉजिकल माइंड रखना, अकल्ट, किसी प्रकार का हीलर, गहराई में जाके चीज़ों को ज्ञान में लेना, शुद्धता, प्योर, तपस्या, इन चीज़ों को हमको जीवन में पकड़ के रखना। क्योंकि जब Twelfth House का लॉर्ड एट्थ में आता है तो जीवन में कई प्रकार के हमारे भोगों से भी मिलवाता है। क्योंकि देखिए Eight House भी एक ऐसा हाउस है जो कि हिडन हाउस है। यहाँ पे भी बहुत सारी चीज़ें रहती हैं, यहाँ सेक्सुअलिटी हैं, अप्स एंड डाउन्स हैं, ट्रांसफॉर्मेशंस हैं, बदलाव हैं। और बारहवां स्थान भी अपने अंदर कई प्रकार के प्लेजर्स समेटे हुए हैं। ये उस प्रकार का एक अनकॉन्शियस माइंड समेटे हुए है जो कि कहाँ ले जाए आपको। तो बारहवें स्थान का स्वामी जब एट्थ में आता है तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अपनी एक ठोस ज़मीन या ग्राउंड बनाना जिसको कहा जाता है। उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अपने लिए एक तपस्वी जैसा शुद्धि यहाँ चाहिए, यहाँ प्योरिटी चाहिए। यहाँ पे कई बार तपना पड़ता है, कई परेशानियों से निकलना पड़ता है, कई ऑकवर्ड सिचुएशंस होती हैं, उसके बावजूद भी हमको जिसको कहा जाता है ना, धर्म का साथ नहीं छोड़ना पड़ता। हम जितना गहरा जाएंगे, जितना इस जीवन को समझेंगे, जितना गूढ़ता को लाइफ में समझेंगे, उतना हमारे लिए आनंद का स्रोत उठेगा। जितना हम समझेंगे कि शॉर्टकट से बचें, धोखाधड़ी करने से बचें, किसी का पैसा मारने से बचें, कोई सेक्सुअलिटी में पड़े हों, कोई इंटॉक्सिकेशन में पड़े हुए, कोई जुआ सट्टा लॉटरी में अपने आप को लगाए दे रहे हैं जीवन में, हम अपने जीवन को सही तरीके से कंडक्ट नहीं कर रहे हैं, पढ़ाई लिखाई नहीं कर रहे हैं, सही से समय से हम काम नहीं कर रहे हैं, तो जो लॉसेस का हाउस है वो एट्थ में तो आके बैठा ही हुआ, फिर तो वो आपको बता ही रहा है कि भारी से भारी दुर्दिन आपको दिखाएगा जो कि आप रिवर्स भी नहीं कर पाएंगे। और विपरीत राजयोग क्या कहता है? विपरीत राजयोग यहाँ पे ये कहता है कि भाई कठिन से कठिन परिस्थितियां हो, प्रॉब्लम्स हो, उसके बावजूद भी आप स्थिर रहिए, तपस्वी रहिए, गहराई से चीज़ों को पढ़िए, कठिन कंडीशंस में अपने आप को अच्छी तरीके से कंडक्ट करिए, लोगों की मदद करिए, स्वयं जानिए पेन क्या है, स्वयं जानिए दुख क्या है, स्वयं जानिए परेशानी क्या है, ट्रांसफॉर्मेशन क्या है, बदलाव क्या है, वो वाली पढ़ाई से रिलेटेड एक्सपीरियंस लीजिए या पढ़ाई करिए। गहराई spirituality, astrology, occult research, PhD, ये सारी चीज़ें हमको मदद करती हैं ऐसी स्थिति में। स्वयं उस जीवन को जीने के बाद जब आप स्थिर हो जाते हैं, जब यहाँ पे आपके अंदर के एग्रेशंस, जब यहाँ के अंदर के आपके जो वो उथल पुथल है, एक अब्यूजिवनेस है, एक तेजी है, वो जब आप समझ लीजिए ठंडी पड़ जाती है, जब बैलेंस पड़ जाती है, तो पहले तो आप सेटल्ड होते हैं। आपको पता चलता है चुपचाप रह के, अकेले रह के, सीक्रेटिव रह के, ज़्यादा बैंड बाजा ना बजा के अपने जीवन को जीना चाहिए। अकेले रह के, सीक्रेटिव रह के का मतलब है कि बहुत ज़्यादा हम शो में नहीं पड़ रहे हैं अपने जीवन में, क्योंकि अब जब हमको जीवन समझ में आ गया कि इसमें सुख है, दुख है, कुछ कष्ट आएंगे, उसके लिए हमको बदलाव करना पड़ेगा, उसके लिए हमको ट्रांसफॉर्मेशंस उठानी पड़ेंगी, उसके लिए हमको अपने जीवन में रीएडजस्टमेंट करना पड़ेगा, तब हम स्थिर हो जाते हैं। अब यही ज्ञान हम दूसरों को देते हैं, हम दूसरों को हेल्प कर पाएँ, हम दूसरों को हेल्प कर पाएँ कि किस तरीके से वो इन कठिन कंडीशंस में निकलेंगे, या जो ये कठिन कंडीशंस जीवन में ट्रॉमेटिक कंडीशंस होती हैं उसको कैसे निपटा जाए। पहले खुद सीखना और फिर दूसरों के साथ इस चीज़ों को शेयर करना। हमारे जीवन में हो सकता है मैरिज से रिलेटेड, इन लॉ से रिलेटेड, कई बार जन्म से ही हमको कुछ प्रकार की विपदाएं या परेशानियां जीवन में हमको हमको मिले तो हमको उसको एक्सेप्ट करना है। जीवन में हो सकता है कई बार हमारे अंदर कई प्रकार की कमियां हों, बैडनेसेस हों, हमारा थॉट प्रोसेस ख़राब हो, भाई हम झूठ बोलते हैं, हमारी ये आदत है, हमारा दिमाग सही जगह पे नहीं लगता, हमारी गलत संगत है, हमारा गलत वो है, कई प्रकार से इस प्रकार की चीज़ें जीवन में हो सकती हैं। तो बारहवें स्थान का जब स्वामी अष्टम में जाता है, वो कहता है सब कुछ अष्टम में डुबो दीजिए। डुबो देने का मतलब ये है कि यहाँ पे अपने आप को प्योर करिए, शुद्ध करिए। भाई कई कष्ट आएंगे, पैसा नहीं है, घर परिवार में परेशानी है, कुछ बीमारी है, कुछ ये है, उसके बाद भी हम तटस्थ बने हुए हैं, हम चल रहे हैं, सत्य मार्ग पे चल रहे हैं। अब हम कोई गलत काम नहीं कर रहे हैं, हम कोई चोरी चकारी नहीं कर रहे हैं, हम कोई इजी तरीका नहीं ढूंढ रहे हैं। हमको जीवन में सौ रुपये कमाने हैं या सौ रुपये अगर मिलेंगे, अगर हमने ये जान लिया कि अगर हमें सौ रुपये मिलेंगे तो भी वो हम शुद्धता से कमाएंगे, शुद्धता से हम उस जीवन में आगे बढ़ेंगे, क्योंकि उसमें शांति है, उसमें संतोष है, उसी में मुक्ति हमको प्राप्त हो रही है। दूसरी बात, अगर 12th House का लॉर्ड एट्थ में बैठा हुआ है तो, तो हम जानते हैं जीवन के बारे में, हम बहुत डीप होंगे, फिलोसफिकल होंगे, हम, हमको जीवन के बारे में सब कुछ पता है। अब हम चीज़ें ही करेक्ट कर रहे हैं शुरुआत से। शुरुआत से आदमी कह रहा है भाई हम तो रिलीजियस हैं, हम तो स्पिरिचुअल हैं, हम तो धर्म को मानने वाले हैं, हम तो कोई गलत काम ही नहीं करते, हमको मालूम है मिस्टेक्स क्या होती हैं, गलतियां क्या होती हैं, गलत काम क्या होता है, गलत किसी से व्यवहार करना, गलत किसी से बोलना, कोई नशा, कोई सेक्सुअलिटी, कोई ऐसे काम, उसको पहले से ही पता है, वो पहले से ही गुरु है। 12th House का लॉर्ड एट्थ में अच्छी तरीके से जब फंक्शन कर रहा है, इसी को विपरीत राजयोग कहते हैं। और जिनका नहीं भी कर रहा है, फिर इमेच्योर तरीके से बिहेव करेंगे, नए एक्सपीरियंसेस लेंगे उन चीज़ों के बारे में, इसमें क्या है, उसमें क्या है, प्रेम में क्या है, सेक्स में क्या है, फलाने में क्या है, और अपना बंटाधार वहां पे करते हैं। तो फिर उनको बट नेचुरल है, कई प्रकार के एक्सपीरियंसेस मिलते हैं बिजनेस को लेके, पैसे को लेके, कई प्रकार का उनको जीवन में इस तरीके से उठाना पड़ जाता है। क्यों? क्योंकि इजी मनी, कोई पैसा अपना लगा दिया, कहाँ लगाना है, क्या डायरेक्शन है, उनको नहीं पता होता। अदरवाइज अगर करेक्ट होता है तो ऐसा आदमी फॉरेन से धन कमाना, रिसर्च से, साइकोलॉजी से, अकल्ट से, डॉक्टर, हीलर, गुरु, टीचर, लोगों को पैसा बना के देता है। ऐसा आदमी इंश्योरेंस में लगा है, लोन में लगा हुआ है, लोगों को हेल्प कर रहा है, लोगों को बता रहा है किस प्रकार से किसी भी कठिनाई से, परेशानी से उसको निकलना चाहिए। मैरिज खराब है, उसमें एडजस्टमेंट करके चल रहा है। जीवन में अनकंडीशनली कठिन पोजीशंस में होते हुए भी अपने आप को करेक्ट फॉर्म में रख रहा है, अपने आप को करेक्ट तरीके से कंडक्ट कर रहा है, धर्मा पे कंडक्ट कर रहा है। लोग मिसाल प्रदान कर रहे हैं कि भाई ऐसा व्यक्ति नहीं देखा जीवन में कि जितनी भी कठिन कंडीशन थी लेकिन इन्होंने धर्म नहीं छोड़ा, इन्होंने अपनी आस्था नहीं छोड़ी, कई पेन झेले, कई प्रॉब्लम्स इन्होंने झेली, लेकिन यही इसी तरीके का व्यक्ति अपने आप को प्रूव कर पाता है, बहुत क्रिएटिव होता है, क्योंकि 12th House का लॉर्ड जो है वो क्रिएटिविटी से रिलेटेड है, आर्टिस्ट्री से रिलेटेड है, वो हर प्रकार का ज्ञान रखता है। देखिए 12th House का लॉर्ड, अब अगर जब वो Eighth House में बैठा है तो जितना भी डीपनेस में आदमी जा सकता है, कोई एनालाइज, कोई रिस्क टेकिंग, कोई जिसको कहा जाता है स्क्रूटनी वाले जितने काम हैं, अकाउंट्स के जितने काम हैं, दुनिया के बिजनेसेस हैं, पैसे से रिलेटेड जितने भी काम हैं, उनको हैंडल करना है, उन सब कामों में भी बड़ा दक्ष होता है। और वहीं दूसरी तरफ जब इसको सही तरीके से नहीं कंडक्ट करेगा, दूसरों के लिए पैसा डुबो देना, खुद अपना पैसा डुबो देना, शॉर्ट तरीके से पैसा कमाना, फिर चोरी चकारी कोई इस तरीके के काम कर जाना जिसमें फ्रॉड इन्वॉल्व हो, ये इन्वॉल्व हो, तो उससे अपना वो बंटाधार कर लेता है। Twelfth House का लॉर्ड जब एट्थ में बैठा होता है तो मृत्यु पे एक तरीके से विजय प्राप्त कर लेता है ऐसा आदमी। वजह क्योंकि उसको फिर डर नहीं रहता है, क्योंकि सत्यता पता चल जाती है ना, प्रभु का नाम आ जाता है, उसको पता चल जाता है बुरे से बुरा क्या होगा, अच्छे से अच्छा क्या होगा, तो उसको पता चल जाता है, तो वो मिस्टेक्स भी नहीं करता जो जीवन में उसको कई लोग कर जाते हैं अपने लाइफ में, तो उसका पतन भी नहीं होता। और अगर Twelfth House का लॉर्ड एट्थ में बैठा है और अगर हम गहरे नहीं हैं, हमने इन चीज़ों के बारे में नहीं सोचा है, तो कई प्रकार के भय, कई प्रकार की अनसर्टनिटीज़, फिर हमारी हेल्थ खराब, हमारी लॉन्जिविटी पे देखिए असर पड़ता है। तो यहाँ पे ग्राउंडेड रहना बहुत ज़रूरी, यहाँ स्टेबल रहना बहुत ज़रूरी है। यहाँ शांति आपको अपने अंदर ही मिलेगी। क्या चीज़ें त्याग के मिलेगी? भय त्याग के मिलेगी, डार्कनेस त्याग के मिलेगी। डार्कनेस में रह के और डार्कनेस त्याग के आपको शांति मिलेगी। इसका अर्थ क्या है कि हमने कई पेन झेले, हमने कई परेशानियां झेली, हमने कई ऐसे समय देखे जब हमको बड़े अकेले रहना पड़ा, हम अकेले रहे, बाहर रहे, फॉरेन में रहे, हमने बड़े समय देखे, लेकिन हम ग्राउंडेड रहे भैया, हमने कभी उसमें उथल पुथल नहीं मचाई, हम शांत पानी जैसे अपने जीवन को हमने चलाया है। तब वही शांति है, वही पीस है, वही फ्रीडम है, वही प्रभु के साथ का मिलन है। और यहीं पे उथल पुथल है, आप समझ सकते हैं। और अगर Twelfth House का लॉर्ड एट्थ में बैठा है तो जैसे मैंने आपको बताया कि कई प्रकार के बदलावों और ट्रांसफॉर्मेशंस के थ्रू ही आपको जीवन में आप शांति सुख की तरफ जा सकते हैं। लेकिन Twelfth House का लॉर्ड जब एट्थ में बैठा होता है तो दिमाग को शांत करना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए काम, प्रोफेशन, करियर बहुत इंपॉर्टेंट है। वो अगर हमारे पास डायरेक्ट नहीं है या हम डायरेक्टली उसमें नहीं लगे हुए हैं, इन्वॉल्व नहीं है, तो गलत हो सकता है, गड़बड़ हो सकता है, पैसे के इश्यूज यहाँ पे आ सकते हैं। तो हमको यहाँ पे फॉरेन से रिलेटेड, कुछ हीलिंग से रिलेटेड, कुछ टूरिंग से रिलेटेड हम घूम रहे हैं, दुनिया को समझ रहे हैं, दुनिया को पढ़ रहे हैं, क्रिएटिव हैं, आर्टिस्ट हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं, डॉक्टर हैं, किसी भी प्रकार के एनालिस्ट हैं, हम उन ट्रॉमेटिक कंडीशन में काम करते हैं जहाँ पे हम लोगों को बचाते हैं। कई तरीके के ऐसे होते हैं कि भाई ये फलानी टीम में, रेस्क्यू टीम में काम कर रहा है, ये उधर लॉ डिपार्टमेंट में है, ये उसमें है, ये गाइड है, ये टीचर है, ये हज़ारों कंट्रीज घूमता है और वहाँ के कल्चर्स को समझता है, वहाँ पे फ़ोटो खींचता है, ये सारे काम देखिए इसी में आते हैं। एक इंडिपेंडेंट होके जीवन में रहता है, मुक्त होके जीवन में रहता है, किसी भी प्रकार के बंधनों में नहीं पड़ता है। जो चीज़ें बांध रही होती हैं इस, इस व्यक्ति को, उनको छोड़ देता है, पेन छोड़ देता है, लॉसेस पीछे छोड़ देता है, हर एक चीज़ को छोड़ता रहता है, वो अपने साथ नहीं रखता है। तो ये बहुत एक पावर स्ट्रेंथ है। अगर 12th House का लॉर्ड एट्थ में बैठा हो तो आपके लिए पावर क्या है? चीज़ों को त्याग देना, छोड़ देना, पुरानी चीज़ों को भूल जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आगे बढ़ जाना लाइफ में बहुत ज़्यादा आपके लिए ज़रूरी रहता है। जीवन में आप ये अवश्य याद रखिए कि संतान, एजुकेशन, कोई प्रेम, कोई रोमांस, कोई आपका अच्छा बुरा सोचना, कोई डिसीजन, कोई ये बहुत फ़र्क डालने वाले हैं आपके लाइफ में। तो आप ये अवश्य देखिए कि अगर 12th House का लॉर्ड एट्थ में पड़ा है, अब मैं एजुकेशन लूँ कि ना लूँ, कौन सी लूँ, बहुत बहुत डिसिसिव हो जाता है आपके लिए। हमारे कल को हमको प्रेम करना है तो हमको कैसे करना है, रिलेशनशिप्स हमारे कैसे रहेंगे, हमको अपने रिलेशनशिप्स में कैसे रखना है, हमारी संतान होती है तो उससे रिलेटेड हमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है, ये सारे इश्यूज देखिए जीवन में आ सकते हैं। और ऐसी स्थिति में अगर Fifth House का लॉर्ड ख़राब है तब आप स्वयं ही देखेंगे कि हाँ प्रॉब्लम आ गई। उसी तरीके से Tenth House का लॉर्ड आपके चार्ट में ख़राब बैठा हुआ है, Twelfth House का लॉर्ड एट्थ में है, करियर से रिलेटेड प्रॉब्लम आएगी, अनस्टेबिलिटी रहेगी, बहुत प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। जब 12th House का लॉर्ड हमारी पत्रिका में नाइन्थ में बैठा होता है तो देखिए यहाँ पे मुक्ति, फ्रीडम, प्रभु से मिलने का साधन, समर्पण कहाँ पे चला जाता है? Ninth house. हमारा जीवन किस तरफ होना चाहिए? लर्निंग की तरफ, ज्ञान की तरफ, गुरु की तरफ, स्पिरिचुअलिटी की तरफ, धर्मा की तरफ। ये हमारे जीवन के साधन हैं। हम इनके थ्रू प्रभु तक पहुंच सकते हैं, फ्रीडम तक पहुंच सकते हैं, मुक्त हो सकते हैं। यहाँ पे ज्ञान के द्वारा, लर्निंग के द्वारा, फॉरेन का अच्छा कनेक्शन होता है, कई गुरु मिलते हैं, कई टीचर्स लाइफ में मिलते हैं। वो टीचर्स के थ्रू कई बार हम अपने कर्मास भी एग्जॉस्ट करते हैं। फेथ, ऑप्टिमिज्म रखना यहाँ बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है लाइफ में। और कई बार वो चैलेंज भी होता है, कई बार हमारा फेथ टूटेगा, कई बार हमारा ऑप्टिमिज्म भी टूटेगा, या कई बार हम भाग्य के सहारे बैठे हुए हैं। Twelfth House का लॉर्ड नाइन्थ में बैठा है और हम बजे से बैठे हुए हैं भाग्य के सहारे, कई बार गड़बड़ हो जाएगी, ये याद रखिएगा। जब 12th House का लॉर्ड नाइन्थ में बैठता है, ज्ञान, एजुकेशन, पढ़ाई लिखाई, धर्म पे चलना, ट्रेडिशन मानना, घर परिवार की बात मानना, पिता से रिलेटेड कोई ऋण है उसको उतारना, गुरुओं से रिलेटेड ऋण उतारना, धर्म से रिलेटेड ऋण उतारना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी बन जाता है। लॉफुल रहना जिसको कहा जाता है, न्यायपूर्वक सबके साथ व्यवहार करना, जेनरोसिटी, चैरिटी, आप यहाँ पे क्या शेयर कर सकते हैं? जो आपको नॉलेज है, जो आपको ज्ञान है, वो आप लोगों में बांट सकते हैं। जो प्राप्त किया है वो आप उनको दे सकते हैं जीवन में। यहाँ पे एक और चीज़ क्या नहीं करनी है, जब 12th House का लॉर्ड नाइन्थ में बैठा हो, हमारे पास ज्ञान है, हमारे पास एजुकेशन है, हमारे पास हर प्रकार के साधन है, तो हमको दम्भ नहीं करना है, ईगो नहीं लानी है अपने। अरे अब हमें ये तो, हमें तो आता है सब, हम कहें किसी को दूसरे को ये करें, हम हम खुद बड़े अपने में ज्ञानी हैं, गुरु हैं और फलाना है। नहीं, यहाँ पे शेयरिंग करनी पड़ती है अनकंडीशनल रूप से। 12th House का लॉर्ड जहाँ पे भी जाके बैठे, देखिए कोई ना कोई बड़ी एफिनिटी होती है उस घर के साथ, पिता के साथ होगी, गुरु के साथ होगी, फॉरेन के साथ होगी, एजुकेशन के साथ होगी, स्पिरिचुअलिटी के साथ होगी, किसी फिलोसफीज के साथ होगी। वो नेचुरली ही 12th House का लॉर्ड लेके आता है, क्योंकि 12th House में कई प्रकार के पास्ट लाइफ के इम्प्रिंट्स होते हैं उसके पास। तो कोई आदमी किसी जगह पे जाके बड़ा कंफर्टेबल होता है। 12th House का लॉर्ड नाइन्थ में, उसका जन्म हुआ है बॉम्बे में, और वो दिल्ली में बड़ा कंफर्टेबल उसको फील होगा, क्योंकि शायद उसका कुछ है संबंध उस घर से, उस शहर से। तो ये भी होता है, कई बार मूवमेंट बहुत होता है, बहुत ट्रैवलिंग होती है, तो लर्निंग बहुत ज़रूरी है, एजुकेशन बहुत ज़रूरी है, ज्ञान बहुत ज़रूरी है। ऐसे व्यक्ति भी अपने जीवन में कई बार इंडिपेंडेंट वर्क भी करना चाहते हैं, कर, कर भी सकते हैं। यहाँ पे क्रिएटिव होते हैं, कई मामलों में टीचर होते हैं, गुरु होते हैं, कई प्रकार की साधना उनको होती है और कई प्रकार का वो लोगों को एज ए एडवाइजरी कंसल्टेंट अपना स्वयं का काम कोई शुरू कर रहे हैं, वो ये सब काम कर सकते हैं, क्योंकि 12th House के लॉर्ड में सब कुछ है। वो मास्टर है 12th House का लॉर्ड, उसको, उसको आर्ट्स पता है। देखिए सारी राशियों का निचोड़ जो होता है आखिरी में मीन राशि में होता है, थोड़ा बहुत उसमें मेष राशि होती है, थोड़ा बहुत उसमें वृष राशि होती है, थोड़ा बहुत उसमें मिथुन राशि होती है। तो मीन राशि में सब कुछ होता है और यही हमारी ट्वेल्थ की राशि है। तो 12th House के लॉर्ड में भी थोड़ा थोड़ा सब कुछ होता है। उस आप देखेंगे 12th House का लॉर्ड जहां बैठेगा उसमें हमको कहीं एग्रेशन भी होगा, 12th House का लॉर्ड कहीं बैठेगा उसके लिए हम बड़े पॉजिटिव भी होंगे, 12th House का लॉर्ड जहां बैठेगा उसके लिए हम बड़े ज्ञानी भी होंगे, हमको उस चीज़ की नॉलेज भी चाहिए और उसके लिए हम कई बार एंग्जाइटी में भी आते हैं। उस जगह से हमें प्रेम भी बहुत होगा, वहाँ से हमको, वहाँ से हमको बड़ा इमोशनली लगाव होगा। तो वही Ninth House है। तो हमको 12th House का लॉर्ड जब नाइन्थ में बैठता है तो कई बार अच्छा, जब यहाँ पे पोजीशन खराब है, एजुकेशन में दिक्कत आ जाएगी, भाग्यवश पिता से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होंगी, कई बार भाग्यवश हमको कई लोग चीट करके चले जाएंगे, कई बार समय से हम अपने काम नहीं पूरे कर पाएंगे, हमारी इच्छाएं नहीं पूरी हो पाएंगी, किसी भी प्रकार का रॉन्ग प्रकार का थॉट प्रोसेस कर्मा अगर हम जीवन में रख के अपनी लाइफ को आगे बढ़ा रहे हैं और Twelfth House का लॉर्ड नाइन्थ में बैठा हुआ है तो हमको कई बार जीवन में बहुत बड़ी परेशानी उठानी पड़ जाती है। वो परेशानी हमको हेल्थ से रिलेटेड हो सकती है, डेट से रिलेटेड हो सकती है, जीवन में संघर्ष को लेके हो सकती है। जब इस तरीके की पोजीशन हो, हमारा भाग्य खराब हो सकता है, पढ़ाई खराब हो सकती है, हम जो काम कर रहे हैं हमको उसमें लॉस हो रहा है। Twelfth House का लॉर्ड नाइन्थ में बैठा हुआ है, हमको बहुत बाधाएं जीवन में आ रही हैं, हमारे जीवन में किसी प्रकार का कोई सुख ही नहीं रहा। नाइन्थ बिगाड़ दिया हमारे Twelfth House के लॉर्ड ने, वो र्यून करके वहां पे रख दिया। क्योंकि देखिए Twelfth House के लॉर्ड में सेपरेटिव पावर भी, वो जहां जाके बैठेगा सेपरेट कर देगा, भाग्य को ही सेपरेट कर दिया। अब आपके पास क्या, मेहनत कर रहे हैं कोल्हू की बैल की तरह, फल ही नहीं मिल पा रहा है उतना ज्यादा। कई बार ऐसी सिचुएशंस भी आ जाएंगी, और अगर हम रॉन्ग कर्मा पे हैं तब तो ज्यादा, अदरवाइज अगर हम राइट काइंड ऑफ कर्मा पे हैं, हम अपने मन में शुचिता रखते हैं, पवित्रता रखते हैं, बड़ों के लिए आदर सम्मान रखते हैं, हम्बल हैं, चैरिटेबल हैं, लोगों को देना जानते हैं, लोगों को सिखाना जानते हैं, लोगों के लिए टीचर हैं, प्रीचर हैं, तब हमें कोई प्रॉब्लम नहीं। हम अपने लाइफ को मुक्त करना, आनंद उठाना, एक इंडिपेंडेंस हमको जिसको कहते हैं ना प्राप्त होना बहुत अच्छी तरीके से आ जाएगी। ऐसे व्यक्ति को क्या होने वाला है कल को हमारे जीवन में, फिर वो इंट्यूटिव भी बहुत होता है आगे के लिए, फ्यूचर के लिए, जीवन में क्या पढ़ना चाहिए, कैसा समय आ सकता है, क्या हो सकता है। ऐसे आदमी के अंदर इंट्यूशन भी बहुत होती है। Twelfth House का लॉर्ड जहाँ जाके बैठता है उस घर से रिलेटेड आपको इंट्यूटिवनेस देता है। वो आप ये कह सकते हैं कि परमात्मा Twelfth House के लॉर्ड के द्वारा आपको बताते हैं उस घर से। अगर एट्थ में बैठे होंगे तो वो आपको बताएंगे कि अरे भैया ये काम ना करो, यहाँ दिक्कत हो सकती है। अब सुने या ना सुने आप, वो अलग बात है। Twelfth House का लॉर्ड नाइन्थ में बैठा है, आपको बता सकता है कि ये काम करना, इस तरीके का व्यवहार करना, इधर जाना आपके लिए उचित नहीं है। तो व्यर्थ यात्राएं करवाएगा, फॉरेन में नुकसान करवाएगा, कई प्रकार के स्ट्रेंजर्स, कई प्रकार के ऐसे लोग आपके जीवन में आएंगे जो आपका नुकसान करके चले जाएंगे। उनको आपसे लेना था, वो लेके चले गए। कई बार भाग्य आपको स्टक कर देगा, कई बार देर से देगा, कई बार आपके इम्तिहान लेगा, टेस्ट लेगा यहाँ पे अवश्य, लेकिन देगा आपको ज़रूर। आपके अपने कर्मों का फल वो ना दे ऐसा बिल्कुल नहीं है। Twelfth House का लॉर्ड अगर नाइन्थ में बैठा होगा, लेकिन कई बार जो जब आप चाहते हैं तब नहीं देगा। क्योंकि कई बार व्यक्ति कहता है ना कि भाई हमको नहीं मिलता, दूसरे को मिल जाता है, हमको देर में मिलता है, मुझे मिल तो जाता है लेकिन देर में मिलता है। तो ऐसे आदमी का टेस्ट भी लेता है। तो कई बार ऑब्स्टिकल्स आते हैं, कई बार सिखाता है, कई बार आपको पेशेंस, कई बार रिस्पॉन्सिबिलिटीज, कई बार ज़्यादा गहराई से आपको पढ़ना लिखना सिखाता है जीवन में।
आपके अंदर और वास्टनेस बढ़ती है अपने जीवन में। तो फिर कई बार ऐसा भी होता है, कई बार हमको जीवन में फिर वो चीज़ प्राप्त होती है तो हमको उसके प्रति इच्छा नहीं रह जाती। हम कहते हैं ठीक है, मिल गई तो मिल गई, तो स्वतंत्र कर देता है ना हमको उस सोच से, वो भी बहुत अच्छा है। भाग आपका बदलता रहेगा, एक जैसा नहीं रहेगा। आज ऐसा कल वैसा, कल और वृद्धि कर गया। कई बार लॉसेज होंगे तो भी आपको ये यहाँ पे लेसन है कि भाई आगे बढ़ते रहिए। वो कहता है Twelfth House का लॉर्ड नाइन्थ में कुछ लॉसेज हो गए, उसको पास्ट में मत जाइए, उसके लिए रोइए गाइए नहीं, आगे बढ़ते रहिए, कीप ऑन मूविंग। बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिज्म, बहुत ज़्यादा फेथ के ऊपर होना अच्छी बात है, लेकिन उसके लिए अपनी विल पावर, अपनी कोऑर्डिनेशन, अपनी करेज ये भी बना के रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप भाग्य के सहारे बैठे हुए हैं, हम बैठे हुए हैं कि भैया हमको सौ रुपये मिलेंगे आज, दस हज़ार मिलेंगे आज, ये नहीं भाई, उसके लिए काम करना पड़ेगा, उसके लिए आपको रूटीन रहना पड़ेगा। मैंने आपको कहा नॉलेज, ज्ञान, किसी तरीके की स्किल ले रहे हैं। अब अगर कोई आदमी बिजनेस कर रहा है तो उसको अपने आप को वृद्धि के लिए बढ़ाते रहना पड़ेगा ना, कि वो कहीं ट्रैवल कर रहा है, नए अप्रोचेस बना रहा है, नए लोग बना रहा है, तो उसके लिए उसके लिए कंटिन्यूअस उसको काम करते रहना पड़ेगा। अपने आप को धर्मा पे रखा हुआ है, अपने आप को राइटिस रखा हुआ है, सही तरीके से जीवन को चला रहा है, देख रहा है, आपकी वृद्धि यहाँ पे होती रहेगी। हाँ, Twelfth House का लॉर्ड नाइन्थ में बैठे, कई बार व्यक्ति को जीवन में हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम, कई बार काम, रुकावट, ऋण, झंझट, लॉ केसेस, ये सब होते हुए देखे जाते हैं। लेकिन जैसे मैंने कहा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे राइटियस और धर्मा पे रहना, लर्निंग करते रहना अपने जीवन में। भाग्य अगर कई बार अवरोध आपके सामने लाता भी है तो भी आप राइटियस रहिए, जस्टफुल रहिए, हताशा की ज़रूरत नहीं है, पेशेंस रखिए, क्योंकि वो आपके अंदर वृद्धि ही कर रहा है, सिखा ही रहा है। यहाँ पे आप बारहवां स्थान क्या है? एक ऐसे, एक ऐसे क्षेत्र का है, एक ऐसे आकाश का है खुले हुए जिसका कोई नाप नहीं है। वो जब Ninth House में आके बैठा है तो शायद आपके भाग्य में कई गुना वृद्धि भी कर सकता है और आपके भाग्य को बिल्कुल परिवर्तित करके बिल्कुल छोटा या श्रिंक भी कर सकता है। तो आपको समझना है ना कि भाई हाँ, अब कई बार क्या होता है, फैमिली अच्छी है, कुल अच्छा है, बिजनेस मिल गया और Twelfth House का लॉर्ड नाइन्थ में बैठा हुआ है, ऐसे व्यक्ति ने अपनी गलत आदतों की वजह से, गलत संगत की वजह से अपने घर, परिवार, पिता, धर्म, अपने ट्रेडिशन सबका नाम डुबो दिया और या फिर उसमें आगे बढ़ता चला गया बहुत ज़्यादा। सेल्फ की समझ, सेल्फ का ज्ञान, इंडिविजुअल इंडिविजुअलिटी अपनी खुद का जो विवेक, बुद्धि, समझदारी यहाँ बहुत ज़रूरी होती है। Twelfth House का लॉर्ड नाइन्थ में बैठा हो और लगन का लॉर्ड अगर हमारी पत्रिका में खराब बैठा हुआ है तो ये सिचुएशन खराब हो जाती है। फिर हमारा विवेक, बुद्धि कई बार काम नहीं करता है तो हमको राइट पाथ, राइट डायरेक्शन यहाँ नहीं मिल पाता है। इसके लिए बहुत आवश्यक हो जाता है कि हमारा रास्ता क्या है, हमारा डायरेक्शन क्या है, हमको किस तरफ बढ़ना चाहिए। नहीं तो जैसे मैंने बताया कि व्यक्ति अपने आप को कई प्रकार की प्रॉब्लम्स में डाल लेता है। जब Twelfth House का लॉर्ड पत्रिका में टेंथ में बैठा होता है तो अब यहाँ पे जब वो Twelfth House का लॉर्ड टेंथ में बैठा होता है तो हमारे जीवन में जो स्वतंत्रता है, जो मुक्ति है, जो प्रभु से मिलने का पाथ है, जो आनंद है, जो सुख है, वो Tenth House से होकर निकलता है। ये क्या राइट काइंड ऑफ कर्मा, हम कर्मा सही तरीके से कर रहे हैं, हम स्किल्ड हैं, हम ऐसा काम कर रहे हैं जिससे लोग, लोगों में हमारी पहचान बन रही है, हमारी छवि अच्छी है, हम ऐसा काम कर रहे हैं जो लो, दस लोगों के काम आ रहा है, हेल्प कर रहे हैं, सोसाइटी की हेल्प कर रहे हैं, हम अपने घर परिवार के बिजनेस से रिलेटेड काम कर रहे हैं, कोई हम पॉलिटिकली बहुत ज़्यादा एक्टिवेटेड हैं, हम कोई आर्टिस्ट हैं, हम समाज पे छाप छोड़ना चाहते हैं, हम कोई ऐसा काम करना चाहते हैं जिससे दुनिया में बदलाव आ जाए, हम दुनिया में बदलाव लाना चाहते हैं। बहुत अच्छी बात है। Twelfth House का लॉर्ड जब ब्रह्मांड आपके साथ है, आ, आप, आप कुछ भी कर सकते हैं यहाँ पे, लेकिन कर्म के थ्रू। और वो कर्म क्या कहता है कि भाई सही तरीके का काम हो, धर्म युक्त हो, न्याय युक्त हो, वो काम आपको कौन सा काम करना है ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Twelfth House का लॉर्ड जब टेंथ में जाता है, हम आर्टिस्ट हो सकते हैं, पॉलिटिक्स में जा सकते हैं, बिजनेस कर सकते हैं, फॉरेन रिलेटेड हमारा बहुत अच्छा कोई काम हो सकता है, हम, हम, हम लीडर हैं, प्रीचर हैं, मेडिसिन में हैं, डॉक्टर हैं, हम फॉरेन से रिलेटेड काम कर रहे हैं, हम किसी भी तरीके का काम देखिए यहाँ पे कर सकते हैं। Twelfth House का लॉर्ड ये सारी चीज़ें अपने अंदर रखता है। वो पेंटर भी है, वो राइटर भी है Twelfth House का लॉर्ड, वो हीलर भी है, वो डॉक्टर भी है, वो विदेशों से रिलेटेड काम भी करता है। जब Tenth House में आके बैठेगा तो आपको ये सारी चीज़ें वो दे सकता है। वो हर प्रकार का आर्टिस्ट है, सिंगर है, गाने लिखता है, वो फोटोग्राफर है, वो सब है Twelfth House का लॉर्ड, क्योंकि वो गुरु है, क्योंकि वो बृहस्पति की राशि होती है Twelfth House के लॉर्ड में, मीन राशि होती है अंततः काल पुरुष की कुंडली में, तो उसके अंदर वो सारे चीज़ें हैं, उस समावेश है उसके लॉर्ड में। आप उसमें क्या बनना चाहते हैं, आपका चार्ट क्या इंडिकेट कर रहा है, वो एक अलग बात है। तो हम उस चीज़ में आगे बढ़ के राइटर्स काम कर रहे हैं, अपने कर्म अच्छे रख रहे हैं, हम अपने आप को वहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं, हार्ड वर्क कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं। यहाँ ये नहीं है कि 12th House का लॉर्ड टेंथ में बैठा है, कर्मा हमारे लिए भगवान को पाने का या स्वतंत्रता का एक विषय है, तो ये गुरुजी बता रहे हैं, नहीं, अरे भाई उसके लिए हार्डवर्क करना पड़ेगा, उसके लिए अपने आप को अप्लाई करना पड़ेगा, उसके लिए स्किल्ड होना पड़ेगा, स्क्रैच से शुरू करना पड़ेगा, उसके लिए नित्य नई नॉलेज लेते रहना पड़ेगा, उसके लिए हमको बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी, आदमी डिपेंड कर पाए ऐसा काम करना पड़ेगा कि ये खड़े हुए हैं, इनके रहते हुए तो कोई बात नहीं, ये संभाल लेंगे, ये बैकबोन है, ये स्ट्रक्चर है यहाँ का, कंपनी का, गवर्नमेंट, सरकार, वहाँ पे भी काम कर सकता है। तो ऐसी जगहों पे उनकी जो उपलब्धता है वो बहुत बढ़िया रहती है ऐसे लोगों की। तो उनके अंदर अगर ये गुण हैं स्थिरता के, बड़े मेहनत से काम कर रहे हैं, पेशेंस हैं, छोटे से ऊपर बड़े हैं, ये नहीं है कि 12th House का लॉर्ड टेंथ में बैठा है, हम अभी कहीं के वीसी बन गए, हम कहीं के जनरल मैनेजर बन गए, फलाना। अरे भाई धीरे धीरे शुरू होता है, धीरे धीरे एक्सपीरियंस लेना पड़ता है यहाँ पे, और लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, यहाँ यश भी मिलता है, नाम भी मिलता है, यहाँ पे लर्निंग भी होती है। ऐसा व्यक्ति कई प्रकार के काम करना चाहता है, ऐसा व्यक्ति एक काम में कई बार स्थिर नहीं होता है, वो दस तरीके के काम, कुछ ऐसा काम जो उसको रोज नई नए एक्सपीरियंस दे, रोज नए नए आनंद प्रदान करे उसको, ये भी होता है। यहाँ पे वो कई बार बहुत, आप ऐसा भी कह सकते हैं कि वो अपने नाम की, अपने यश की, अपने कुल की बड़ी चिंता करता है, या उनके सहारे से भी वो आगे बढ़ सकता है। यहाँ ये भी चीज़ है। और दूसरी तरफ से अगर 12th House का लॉर्ड टेंथ में बैठा हुआ है, काम ही नहीं पता कौन सा करना है, या जो काम कर रहे हैं वहाँ पे सीरियस नहीं है, या जो काम कर रहे हैं उसमें नाम डुबो दिया अपने घर का, अपने परिवार का, जो काम कर रहे हैं उसके अंदर हर प्रकार का 12th House का अवगुण ले आए। अब 12th House का अवगुण क्या है? ड्रीमी स्टेट, आइसोलेशन, आनंद, काम की जगह में भी आनंद ले रहे हैं, काम की जगह में भी एक लेथार्जी है, काम की जगह में भी एक आइसोलेशन है, एक ड्रीमी स्टेट है कि भाई हो जाएगा, हम बड़ा स्वतंत्र रूप से काम करते हैं, हमें रोका टाकी पसंद नहीं है किसी की, हम किसी के अंडर काम नहीं कर सकते हैं। और फिर वहाँ दसियों तरीके से काम छूट रहे हैं, नाम खराब हो रहा है। किसी आदमी से पूछो तो ये कह रहा है अरे इनके ऊपर क्या भरोसा करें, ये खुद ही अपने लिए स्टेबल नहीं है, काम छोड़ के चले जाते हैं, या क्या मुंह से बोल रहे हैं, क्या अपनी प्रेजेंटेबिलिटी कर रहे हैं।
लोगों में क्या इनकी छवि जा रही है बाहर, क्योंकि दसवां स्थान देखिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट हाउस है। ये आपके कर्म को, नाम को, धर्म को, कुल को, यश को, सबको बनाता है और वो सबको बिगाड़ देता है। तो अच्छे कुल के कई लोग जन्म लिए हुए ऐसी स्थितियाँ हों तो आप देखेंगे वो अपने कुल का नाम बिगाड़ देते हैं, काम बिगाड़ देते हैं, यश बिगाड़ देते हैं। जो मुंह से बोलेंगे वो अनर्गल ही बोलेंगे यहाँ पे, तो उनके इंटेंट ही बैड होते हैं, या चोरी चकारी से कमा रहे हैं, क्रुकेडनेस से कमा रहे हैं, क्योंकि 12th House का लॉर्ड है ना, तो उसके अंदर कई प्रकार के लॉसेज हैं, एक्सपेंडिचर्स हैं। तो अब या तो हम अपनी मेहनत को, अपनी मेहनत को लगाएं, खर्चा करें और आगे बढ़ें, और तब यहाँ 12th House का लॉर्ड जब टेंथ में आके बैठता है तो या तो हम अपनी कई प्रकार की बेवकूफ़ियों को, चालाकियों को, षड्यंत्र वाली बातों को हम लगाएं और तब हम उससे उपभोग करना चाहें तो उसका रिजल्ट जीरो निकलेगा। कई बार 12th House का लॉर्ड जब टेंथ में आके बैठता है तो ऐसा व्यक्ति पर्दे के पीछे रहना चाहता है कि हमको भाई नाम नहीं चाहिए, हम मिडिल में काम कर रहे हैं, हम एक सपोर्टिव फिगर हैं और हम को बड़ा संतोष है, हम जो भी काम करते हैं। यहाँ पे लोगों के साथ काम में शेयर करना, हम्बल करना, हम्बल रहना, लोगों को काम में अपने साथ लगाना, सिखाना, जो आता है उनको प्रदान कर देना। यहाँ पे Tenth House में उनको अवार्ड मिल रहा है, उनको यश मिल रहा है, उनको कोई पदवी मिल रही है। अब लगे वो बिल्कुल एकदम से कि अरे भाई अब हम तो बिल्कुल लीडर हैं, अब हम तो सीएम हो गए, अब हमारा क्या, सब फालतू हैं लोग। नहीं, तो उसका मतलब ये होता है कि 12th House का लॉर्ड टेंथ में बैठा कि भैया ये रहा मेडल और ये रहा पदवी इधर, अब हमारा काम ये है हम लोगों के लिए काम करेंगे। जुड़ नहीं गए वहां कुर्सी से, उस पोजीशन से कि बिल्कुल चिपक गए, क्योंकि 12th House का लॉर्ड बताता है कि भाई जो चीज दे दो, छोड़ दो, डिटैचमेंट कर दो, और अटैचमेंट को भी शो कर देता है वो। अब मालूम पड़े वो हम अटैच होके बैठे हुए हैं काम से, नहीं जी हम तो यही काम करेंगे, यही हमारी कुर्सी है, उसके लिए पता चला हम षड्यंत्र कर रहे हैं, उसके लिए हम दो और दो पाँच कर रहे हैं, तो वो वाली चीज़ें सारी खराब हैं, वो आदमी की छवि खराब करती हैं। और अच्छी तरीके से अगर देखा जाए तो भाई वो धर्म करना चाहता है, लोगों का भला करना चाहता है, अपनी पोजीशन का, पद का लोगों में सुद सदुपयोग करता है कि भाई उनका भला हो जाए, दस लोगों का काम लग जाए, सबको एक बराबर मानता है, कोई ईगो नहीं है, कोई कुछ नहीं है। वो काम में बड़ा होने के बाद भी वर्करों के साथ, नीचे लोगों के साथ बड़ा अच्छा रूटीन है, देख के नहीं लगता है कि अरे ये आदमी यहाँ का जीएम है, यहाँ का वीपी है, यहाँ के बड़े बिजनेसमैन है, कुछ देख के नहीं लगता। तो उसको Tenth House का जो इसको कहते हैं ना, एक बड़ा जो गुमान होता है, वो सब चीज़ें उसको छुई नहीं है। वो बड़ा स्टेबल है, वो बहुत अच्छी तरीके से काम कर रहा है। ये एक अच्छी बात है। अदरवाइज 12th House का लॉर्ड टेंथ में बैठा है, क्या काम करें, कहाँ जाएं, कहाँ टिकें, कौन सा काम, काम में खराबी, कहीं काम नहीं लग रहा, स्टेबल पोजीशन नहीं है, दस तरीके के काम कर रहे हैं और उसमें दसियों तरीकों में हम फेल हो रहे हैं, वो ये सब चीज़ें बताता है। काम को भी खेल बना दिया है, जैसे कहा जाए, काम की जगह में भी आनंद ले रहे हैं, मस्ती ले रहे हैं, उसकी वजह से नाम खराब हो गया। काम की जगह में हम शराब पीते हैं, मौज लेते हैं, लोग जानते हैं, इनके ऊपर विश्वास नहीं किया जा सकता, ये झूठे हैं, ये मक्कार हैं, इनका कोई भरोसा नहीं है, कब ये क्या कर जाएं, कब ये चीटिंग कर लें, कब ये क्या कर लें, कई बार ये वो चीज़ें शो करेगा। तो जब 12th House का लॉर्ड टेंथ में बैठा होता है तो ये पोजीशन खराब नहीं है। लेकिन देखिए, अपनी बैड हैबिट्स को पहचानिए, अपनी गलत आदतों को पहचानिए, कौन सी चीज़ें आपको रोक रही हैं, कौन सी चीज़ें आपको त्यागनी है, छोड़नी है, जो काम के लिए आपके लिए अच्छी नहीं है। आपको काम में एडजस्टमेंट करना पड़ सकता है ना। 12th House का लॉर्ड टेंथ में आया है, आपको कहाँ पे स्ट्रगल फेंकेगा, Tenth House में। तो अब आपके लिए करियर एक तो वैसे इंपॉर्टेंट हो गया, जैसे मैंने बताया है कि 12th House जहाँ का लॉर्ड जहाँ जाके बैठता है वहाँ पे कोई ना कोई अपनी इम्प्रिंट छोड़ता है पुराने पास्ट लाइफ से, तो वहाँ एक इम्पॉर्टेंट भी है और उसके बाद वहाँ स्ट्रगल भी है, वहाँ पेन भी है। तो हमको क्या चीज़ प्रॉब्लम है, हम इंडिया में काम करेंगे, हम श्रीलंका में नहीं करेंगे, हम वहाँ नहीं करेंगे, हम वहाँ नहीं करेंगे। अरे भैया, जहाँ भेजा जाए वहाँ करो, जो काम जिस तरीके का मिले वहाँ करो, हार्ड वर्क करो, अपने आप को एडजस्ट करते रहो। तो जितनी भी कोई और आदतें आपकी ख़राब हों कि भाई हमको काम में जो मालूम पड़ा जी हम हार्ड वर्कर नहीं है, हमारे अंदर काम की ये कमी है, उन चीज़ों को पूरा करिए, कोऑर्डिनेशन में रहिए लोगों के साथ, अपने आप को अपग्रेड करते रहिए, अपने आप की जो, जो आपका सबसे एलिमेंट है स्ट्रॉन्ग, उस चीज़ को काम में डाल दीजिए, वो आपके लिए बढ़िया होगा कि भाई आपको इंडिपेंडेंट काम पसंद है तो ऐसा रोल अपने जीवन में पसंद करिए जो कि आपको स्वतंत्रता से काम करने के लिए छूट दे। फिर आप ऐसा काम में ना चले जाइए जहां आप कहें कि अरे दफ्तर में अब 10 से लेके 6 बजे तक तो हमें बैठना ही बैठना है, ये कौन से काम में हम आ गए, अब काम छूट रहा है, प्रॉब्लम हो रही है, ये सब काम मत करिए। तो 12th House का लॉर्ड जब टेंथ में बैठता है तो वर्क ही हमारा वर्शिप है। हम इसी के थ्रू, राइटेस्ट काम के थ्रू, राइटेस्ट धर्मा के थ्रू प्रभु की तरफ भी जा सकते हैं। अटैच नहीं होना है कि हम वहां प्राण दिए जा रहे हैं, उसमें झोंके दे रहे हैं। कई बार आदमी गलत काम में होता है, उसको पता ही नहीं है, वो कहता है हमने सारा जीवन उसमें लगा दिया इस काम में साहब, हम तो शुरुआत से 25 साल हो गए, हम उसमें कुछ बना नहीं पाए। लेकिन अरे तो आप काम गलत तो नहीं कर रहे, देख तो लीजिए कि वो काम आपके लिए था कि नहीं था, तो मालूम पड़ा सारा जीवन उसी में निकाल दिया। Twelfth House का लॉर्ड जब इलेवेंथ में बैठा होता है, तब हमारे जीवन में जो स्वतंत्रता है, जो आनंद है, जो मोक्ष है, जो प्रभु से मिलन है, कैसे होता है? हमारी डिजायर्स के थ्रू होता है। अब यहाँ पे डिजायर्स के थ्रू का क्या मतलब है? यहाँ मतलब ये है कि कई बार हमको अपनी डिजायर यहाँ पे थोड़ी मिनिमल रखनी पड़ती है। देखिए, मैं ये नहीं कहता कभी भी कि आप मकान ना बनाइए, शादी ना करिए, संतान ना लीजिए, गाड़ी ना लीजिए, घर अच्छा ना लीजिए, सब लीजिए। ज़रूरत से ज़्यादा डिजायर्स आपको कई प्रकार के अटैचमेंट्स में डालती हैं, भोगों में डालती हैं। Twelfth House का लॉर्ड जब इलेवेंथ में बैठता है, आप, आपको वो साफ कह रहा है, वो आपको धन देगा, पैसा देगा, डिजायर्स आपकी पूरी करेगा, आपके अंदर वो क्षमता है, कला है, हर प्रकार का धन आप कमा पाएंगे, क्योंकि वो आपकी डिजायर है कि भाई धन कमाना, वो आप कमा पाएंगे। लेकिन यहाँ पे ओवर डिजायरस हो जाना, काम के बंधनों में, भोगों के बंधनों में बहुत ज़्यादा बंध जाना, एक के बाद एक काम, एक के बाद एक चीज़ें, उस चीज़ की डिज़ायर करते रहना बहुत गलत बात है। वेल्थ की तरफ बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि वेल्थ कमाना बुरा है। यहाँ पे पॉइंट क्या है कि आप किन किन कामों की तरफ, किन किन डिजायर्स की तरफ, कौन कौन से भोगों की तरफ आप अपने जीवन में जा रहे हैं। तो Twelfth House का लॉर्ड जब इलेवेंथ में जाके बैठता है तो कई प्रकार के आनंद दिलवाना चाहता है। वो आनंद छोटे से लेके बहुत बड़े तक हो सकते हैं, एक छोटी कार से लेके बहुत बड़ी कार, छोटा मकान से लेके बहुत बड़ा मकान। तो ये एक तरीके का बड़ा सर्किल है विशेष, जो कि आपको परेशान कर सकता है, फ्रस्ट्रेट कर सकता है। जब Twelfth House का लॉर्ड इलेवेंथ में आके बैठता है, जीवन में कई बार हमको ऐसे इन्वेस्टमेंट्स हमारे थ्रू हो जाते हैं जो हमको लॉसेस दे देते हैं। हमारे कई ऐसे जो थॉट प्रोसेस होता है धन कमाने के बारे में, लोगों से मिलने के, लोगों के साथ कोऑर्डिनेट करने में जो हमारा थॉट प्रोसेस होता है वो लालच से भरा हुआ होता है, सेल्फ सेंटर्ड से भरा हुआ होता है कि हमको क्या मिल जाए, हमको क्या प्राप्त हो जाए, हम कैसे ये चीज़ अपने आप में प्राप्त कर लें। वो चीज़ें अंततः हमको लॉस की तरफ ले जाती हैं। कहीं बिजनेसेस लॉस की तरफ, कहीं लोग लॉस की तरफ, कहीं बड़े भाई लॉस की तरफ, कहीं मित्र लॉस की तरफ। हम कहीं जगह पैसा लगा दिया, फंस गया हमारा, वो सब वेस्ट हो गया। आपको पता होना चाहिए कि आप क्या चीज़ की डिज़ायर कर रहे हैं, आपकी वांट्स क्या हैं, वो राइटफुल हैं कि नहीं, कि अनर्गल चीज़ों को चाह रहे हैं कि भाई हमारी शादी हो गई, हम चार जगह और शादी कर लें, चार जगह और रिश्ते रख लें, चार हम ये काम और कर लें, हमारे पास घर भी है, सब है, हम खा भी रहे हैं खाना रोज, हम बढ़िया आनंद से सात्विक हलवा पूड़ी खीर सब खा रहे हैं, लेकिन हमको पांच प्लेट चाहिए रोज की, अब हमको दस प्लेट चाहिए। वो गलत है। वो आपको बीमारी देगा, परेशानी देगा, कर्जे देगा, कष्ट देगा, लॉन्ग रन में संतान को खराब करेगा, लॉन्ग रन में आपको आपकी जो कहते हैं ना रॉन्गफुल डिजायर्स आपकी पतन की तरफ आपको ले जाएंगी। आपको यहाँ पता होना चाहिए कि भाई मेहनत करनी पड़ेगी काम के लिए। ऐसा नहीं है कि 12th House का लॉर्ड इलेवेंथ में आ गया, सारी चीज़ें अच्छी हैं। यहाँ पे पैसे के लिए मेहनत करिए, स्किलफुल रहिए, डिटर्मिनेशन, will power, काम करना, कोऑर्डिनेशन, इनिशिएटिव लेना जीवन में बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। कोई आपके मित्र आपका साथ दे सकते हैं, कोई आपका रिस्क टेकिंग एबिलिटी होगी वो आपको एकदम से आगे बढ़ा सकती है। वो गलत बात नहीं है। अपने अंदर will power, determination, काम करने की इच्छा शक्ति, आपके कोई मित्र, बंधु, भाई ये आपको मदद करें और आप आगे बढ़ें अपने मंतव्य गंतव्य की ओर, वो गलत बात नहीं है। लेकिन अनर्गल इच्छाएं या कई प्रकार की इच्छाएं हमारी पूरी नहीं हो रही हैं तो हम दुखी हैं, तू तो परेशान है। तो ये भी हमको समझ में आना चाहिए कि 12th House का लॉर्ड कई प्रकार की इच्छाएं आपकी पूरी नहीं करवाएगा, कई प्रकार के आपके मन में ऐसी इच्छाएं देगा जो आपको कष्ट देंगी, क्योंकि वो पूरी होनी नहीं है और आपको उसने वो इच्छा दे दी, उसकी वजह से आपको पतन में ले जाएगा, पतन की ओर ले जाएगा। पैसे का आपको इम्पोर्टेंस ज़रूरी है, वैल्यू ज़रूरी है, आपको पैसे के लिए कार्य करना ज़रूरी है। यहाँ पे लॉन्जिविटी अच्छी होती है। उम्र मैंने यहाँ पे जब 12th House का लॉर्ड इलेवेंथ में बैठता है तो अच्छी देखी है। <clears throat> यहाँ पे आदमी स्वयं की इच्छाओं के द्वारा कई बार लॉसेस करवा जाता है। अदरवाइज अपने कला, ज्ञान, उसके पास ऐसा थॉट प्रोसेस होता है, ऐसी क्रिएटिविटी होती है जिससे कि वो कई प्रकार के बिजनेस, कई प्रकार का धन कमाना उसको बड़ी अच्छी तरीके से आता है। भाई उस चीज़ों के लिए बहुत अच्छा है। जो टाइम आपके जीवन में आए, जो समय आए, उसमें एडजस्ट करना बहुत ज़रूरी है। गलत तरीके से पैसा कमाना, लूट खसोट, चोरी, धोखा धड़ी कौन करना, फ्रॉड करने से कई प्रकार के पैसे इकट्ठा करना, वो आप ये समझ लीजिए आगे आने वाले 12 जन्मों तक आपको उसका रिटर्न करना पड़ेगा। ये सूत्र 12th House के लॉर्ड जब इलेवेंथ में बैठता है ये उसके लिए है, ये याद रखिएगा। आपको फिर से 12 जन्म लेने पड़ेंगे इस पोजीशन तक ही पहुंचने के लिए। तो अगर कोई गलत काम कर रहा है तो वो बहुत बुरा है, वो फैमिली के ऊपर असर डालेगा, आपकी सेविंग्स के ऊपर असर डालेगा, बच्चों के ऊपर असर डालेगा। जीवन में अनएक्सपेक्टेड प्रॉब्लम्स आपको जीवन में नहीं छोड़ेंगी, ये बात याद रखिएगा। यहाँ पे आपको अपनी इच्छाओं को कंट्रोल करना ज़रूरी है, राइटियस रहना ज़रूरी है, मेहनत करना ज़रूरी है, स्किल्ड होना ज़रूरी है।
ऐसे आराम से पैसा आपको नहीं मिलेगा। कई बार आपकी इच्छा के अनुसार चीज़ें नहीं होंगी, कई डिज़ायर्स पूरी नहीं होंगी। तो ये भी तो पता होना चाहिए ना कि हमारी कौन सी डिज़ायर थी जो पूरी नहीं हुई, अब हम उसके लिए रोग आ रहे हैं। अरे अगर वो लिखा ही नहीं था तो कैसे पूरी हो जाती? आप सोच ही के बैठ गए, हमको ताजमहल, हम अब जा तो रहे हैं मरने, लेकिन अब ताजमहल बनाना था। अरे जब ताजमहल बनाना लिखा ही नहीं था तो काहे सोच लिया आप ताजमहल बनाने को? वो चीज़ें आपको तंग कर रही हैं। मुक्त कैसे हो सकते हैं? फ्रीडम क्या? नो, किसी प्रकार का ईगो नहीं, कोई अटैचमेंट नहीं, पैसे के लिए, वेल्थ के लिए, डिज़ायर्स के लिए बिल्कुल प्राण नहीं दिए दे रहे हैं। यहाँ पे किस लिए प्राण देने चाहिए? मुक्त होने के लिए, जेनरोसिटी के लिए। भैया तुमको ये चाहिए, ये ले जाओ, ठीक है, हम सौ रुपये कमाते हैं, बीस तुम ले लो, दस तुम ले लो। बड़े जेनरोसिटी, अपने आप को चीज़ों से डिटैच करते जा रहे हैं। पैसा आ रहा है, बांट रहे हैं। प्रेम किससे कर रहे हैं? उस पैसे से लोगों को भला करने के लिए हम दानवीर बन रहे हैं। Twelfth House का लॉर्ड इलेवेंथ में बैठा हुआ, बारहवां स्थान देखिए, हर प्रकार का गिविंग का है, ऑफरिंग का है, चीज़ों को छोड़ने का है। अब जब वो इलेवेंथ में आके बैठेगा तो कहेगा पैसे आए, छोड़ दीजिए, दे दीजिए, शेयर कर दीजिए, चिपक मत जाइए उसके साथ, मोह में मत पड़ जाइए कि अरे हमारा ग्यारहवां स्थान, हमारे पैसे, हमारे ये, इन चक्कर में मत पड़िए, दे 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 रहिए आपके लिए। उससे आपको क्या होगा, एक तो धन बढ़ेगा और जितना देंगे गोपाल वापस कर देते हैं, वो रखते नहीं हैं। आप सौ देंगे वो हजार देंगे आपको आगे, लेकिन एटीट्यूड वही रखिए कि नहीं भैया हमको इससे प्रेम नहीं, हमको स्पिरिचुअलिटी से है, धर्म से है, हम लोगों को भला कर दें। एक दो तीन चार, आज हमने इतने का कर दिया, हमने महीने में चार लोगों का भला कर दिया, साल में दस लोगों का भला कर दिया। हमारा ये अंदर से मोटिव होना चाहिए, क्या चीज़ छोड़ दें, क्या चीज़ बुरी आदतें, क्या भोग छोड़ दें, क्या डिज़ायर्स को छोड़ दें। ये मुक्ति है, ये आनंद है, ये, ये फ्रीडम है। तो अपने आप को ऐसा नहीं है कि Twelfth House का लॉर्ड इलेवेंथ में बैठा है तो धन की हानि जीवन में होगी। हाँ, आप कर सकते हैं, जैसे मैंने कहा रॉन्ग तरीके का बिजनेस डिसीजन, रॉन्ग तरीके का थॉट प्रोसेस, क्या पढ़ाई करनी है, क्या करना है, क्या डिसीजन लेना है, उस तरीके से आपने, या सब कुछ सही चल रहा है, सौ तरीके के कामों में पैसा लगा दिया, किसी को दे दिया, कहीं इन्वेस्ट कर दिया और आपने लॉस कर दिया, कभी भाई के थ्रू, कभी मित्रों के थ्रू, वो एक चीज़ें अलग हैं, वो प्रारब्ध है, वो उठाना पड़ता है भाई, वो हमारा पास्ट का ऋण है, कोई भाई ले गया, कोई दोस्त ले गया, वो एक अलग चीज़ है। अदरवाइज Twelfth House का लॉर्ड इलेवेंथ में बैठा हुआ है, मेहनत से पैसा कमाइए, हर प्रकार की आपको वो वृद्धि देगा, बट वो ये कह रहा है किसी भी प्रकार के पैसे के साथ, अटैचमेंट के साथ जुड़ के मत रहिए, उसको इस्तेमाल करिए अपनी इच्छाएं पूरी करने के लिए, जो कि राइटफुल हैं कि भाई हमारा अपना घर चल जाए, परिवार चल जाए, संतान हम अपने उनको बड़ा कर लें जो प्रभु ने हमको कारज दिया है, उसके बाद हम चिपके नहीं, हम सबको जेनरोसिटी से इसको देते रहें। और बढ़ें कहाँ? हम बढ़ें लोगों को सलाह देने में, ज्ञान देने में, प्रेम देने में, अपना घूमने में, आनंद लेने में, हम इन चीज़ों में अपने आप को फ्री महसूस करेंगे। Twelfth House का लॉर्ड जब ट्वेल्थ में बैठा होता है, ये बहुत अच्छी पोजीशन है। इसका मतलब ये है, यहाँ पे आदमी जानता है कि प्रभु से मिलना आनंद, स्पिरिचुअलिटी, फॉरेन, एक हीलिंग, एक क्रिएटिव, एक आर्टिस्ट बनना या होना, उसके लिए क्या महत्व रखता है। उसको पता है जीवन में क्या राइट है, क्या रॉन्ग है ऐसी स्थिति में। उसको पता है जीवन में कि जब Twelfth House का लॉर्ड ट्वेल्थ में बैठा है, घूमना, मेडिटेशन, स्पिरिचुअलिटी, हीलिंग, किसी भी प्रकार का ट्रैवलिंग, हम घूम रहे हैं दुनिया में, स्वच्छंद हैं, फ्री हैं, बांट रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, बड़े लाइट हेडेड हैं, पीसफुल हैं, कहीं अकेले बैठ के बस हमको आनंद लेना पसंद आता है, उनको ये सब चीज़ें पता है। जब Twelfth House का लॉर्ड ट्वेल्थ में बैठा है, कई बार Twelfth House का लॉर्ड जब ट्वेल्थ में बैठा होगा तो फिर वही वाली बात, आदमी के मन में दस प्रकार के प्लेजर्स भी आएंगे वहाँ पे, हम ये आनंद ले लें, वो काम कर लें गलत, वो शराब, वो नशा, वो शादी, वो हिडन अफेयर, वो कर लें, वो फिर, फिर वही सत्यानाशी की तरफ ले जाएगा। अच्छा, Twelfth House का लॉर्ड जब ट्वेल्थ में बैठा होता है तो ऐसे व्यक्ति को बड़ा परिपक्व बनाता है, समझदार बनाता है, ज्ञानी बनाता है, यहाँ पे देना बताता है, शेयरिंग बताता है। लेकिन कई लोगों के लिए क्या होता है, जब उनको पता है कि उनके जीवन में <clears throat> सब कुछ प्राप्त हो गया, सब कुछ मिल गया भगवान की कृपा से, उनके पेट भरे हैं, वो रूड हो गए, एग्रेसिव हो गए, क्रूअल हो गए। अरे भैया तुम कौन हो, जाओ यहाँ से, हम राजा हैं, फलाना है तुम्हारा। और उनका जो एक व्यक्तित्व देने वाला होना चाहिए था, दोनों हाथ खोल के दे रहे हैं जैसे, <clears throat> उन्होंने मुट्ठी बांध ली अपनी कि नहीं अब तो हम इन सब चीज़ों को लेके ही जाएंगे अपने साथ। तो कई लोग ऐसे हो जाएंगे, Twelfth House का लॉर्ड जब ट्वेल्थ में बैठा तो कहाँ से आज़ाद हो पाएंगे, कहाँ से मुक्ति मिलेगी? का अपनी <clears throat> अपने लिए तो खराबी करेंगे ही करेंगे, घर परिवार के लिए भी करेंगे, घर परिवार वाले भी सब ऐसे हो जाएंगे, मेरा तेरा बीमारी, ये सारी प्रॉब्लम हो जाएंगी। <clears throat> Twelfth House का लॉर्ड जब ट्वेल्थ में बैठा हो, ऐसे व्यक्ति का जब तक मन शुद्ध ना हो, पवित्र ना हो, उसके अंदर वो भावना ना हो मामत्व की, प्रभु से मिलने की उसकी आशा ना हो कि अरे हम फोर्थ, जिनका Twelfth House का लॉर्ड ट्वेल्थ में बैठा है और Fourth House का लॉर्ड सुंदर स्थिति में बैठा हुआ है, तब तो वो फिर आशा यही करेंगे कि भैया अकेले में भजन करते रहें, गोपाल का, राम का, शिव को ध्याए रहें, चीज़ों को छोड़ते रहें, त्यागते रहें, एक आनंद का कोना मिल जाए, बस हमें इतना चाहिए। हमें किसी प्रकार की कोई इच्छा नहीं रहती है, हमें किसी प्रकार की हम ना टेंशन लेते हैं ना कुछ है, क्रिएटिविटी में भी अच्छे हैं, कुछ ना कुछ अपना बढ़िया वो सुंदर तरीके से कर रहे हैं। अगर ऐसी पोजीशन है, वहीं पे Twelfth House का लॉर्ड ट्वेल्थ में बैठा है और Fourth House का लॉर्ड उनकी पत्रिका में खराब है, लगन उनका बड़ा कोई मटीरियलिस्टिक है, अब ऐसा आदमी तो फिर वो बन जाएगा एक तरीके से नाग सरीखा के भैया हम तो बैठे हैं फन फैला के, आओ कोई अब हम उसको डसेंगे, हम क्रूअल भी हैं, हम रूड भी हैं, रैश भी हैं, सारी चीज़ें हैं, किसी से अटैच होके नहीं रहता, नॉन अटैच्ड व्यक्ति होता है, दुनिया में रह के भी दुनिया में नहीं रहता, सबके साथ बड़ा जेनरस है, सबको बांटना जानता है, सबको देना जानता है, फ्रीडम उसका मेन गोल रहता है, प्रभु से मिलना, प्रभु की बातें, किस प्रकार से वो अपने आप को एलिवेट कर पाए, किस प्रकार से मोक्ष की तरफ बढ़ पाए। <clears throat> दुनिया में उसका बड़ा नाम होता है, सज्जन होता है। ऐसे व्यक्ति में कोई बुरी आदतें नहीं होती, कोई इच्छा नहीं होती, कोई अटैचमेंट नहीं होती है। उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि जो चीज़ें उसको रोक रही हैं स्वतंत्र होने के लिए, उन चीज़ों को वो त्याग दे, चाहे वो घर हो, चाहे परिवार हो, चाहे पैसा हो, या कोई प्रकार की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हो, एक समय के बाद वो उनको त्याग दे कि भैया नहीं, ये चीज़ें हमारे लिए बाधा हैं, हम अपनी मन की सुनेंगे, हम अपनी हृदय की सुनेंगे। हृदय ऐसे आदमी का स्वच्छ होता है, बड़ा उसको कुछ नहीं चाहिए, क्लियर है वो, बहुत बहुत चैरिटेबल है, नॉन अटैच्ड है, <clears throat> दुनिया में रह के भी वो दुनिया में नहीं है। ऐसा व्यक्ति बहुत अच्छा होता है। रिलैक्स करना, डूइंग नथिंग, समाधि वाली स्टेट, अकेले बैठना, कहीं बैठे हैं कमरे में, सब चले जाएं, हम बैठे रहें, हम आनंद कर रहे हैं, हम भक्ति कर रहे हैं, या कहीं झील के किनारे बैठे हैं, कोई तपस्या में बैठे हैं, इन द सेंस कि हम अकेले बैठे हैं, हमें बस वही चाहिए। Twelfth House का लॉर्ड ट्वेल्थ में <clears throat> फॉरेन से रिलेटेड अच्छा है, they can be very good healers, doctor, foreign, anything. अगर वो Twelfth House से रिलेटेड कामों की ओर जा, जा रहे हैं तो यहाँ पे रह के स्टबन बन, मत बनिए, अपने रास्ते मत बनिए, बंद करिए। यहाँ पे यूनिवर्सली आप एक्सेप्ट किए जाएंगे जब बाहें आप अपनी खोल देंगे। हायर ऑक्टेव वाले Twelfth House का लॉर्ड जब ट्वेल्थ में बैठा है, ऐसा व्यक्ति कहीं नहीं रुकता है, वो स्वतंत्र रहता है, दुनिया में भी है, गृहस्थ में भी है, जुड़ा किसी से नहीं है वो।
उसको दुख परेशान नहीं करते, उसको सुख नहीं हिला सकते, उसके पास कोई किसी भी, उसके पास आनंद है, उसको प्रभु की तरफ जाना है, उसको स्वतंत्रता की, या उसका अपना कोई गोल है। वो 12th House का लॉर्ड उसको कुछ बता रहा है कि कुछ बच्चों के लिए करो, एनजीओ के लिए करो, चैरिटी के लिए करो, तुम्हारा कोई खास मकसद है, वो उसको इशारा कर रहा है उस तरीके का, तो वो आदमी उस तरफ चला जाता है। उसका मन, घर, परिवार, ये सारी चीज़ें उसकी बहुत मदद करती हैं। हेल्थ का यहाँ देखना बहुत ज़रूरी है, रूटीन रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। स्ट्रक्चर्ड में रहेंगे तो सारी चीज़ें बहुत अच्छी रहेंगी। यहाँ पे अपने आप को क्लोज मत करिए, बंद मत करिए। सब कुछ होने के बावजूद भी यहाँ पे दोनों हाथ ऐसा नहीं है कि फैला वो ना करिए, बस दान करिए, खूब खुल के छोड़ दीजिए सारी चीज़ें, अपना आनंद प्रभु आपको बहुत कुछ देंगे। यहाँ पे लर्निंग हमेशा करते रहिए, स्पिरिचुअलिटी, ज्ञान, गुरु, धर्म, पिता, इनका सदैव आदर करिएगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अवश्य पसंद आएगा। कोई, कोई भी प्रश्न हो आप लोगों का, आप नीचे पूछ सकते हैं, कोशिश करूंगा उसका उत्तर आपको अवश्य प्रदान करूं। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।